सो आई होप आप लोग मुझे देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं, आवाज़ क्लियरली आ रही है। चेक कर लेते हैं। कहावत है ना, हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या। जो चीज़ चेक कर सकते हैं मैं सोचना क्या। लगता तो है ऐड आ गया, मतलब चालू हो चुका है। बढ़िया, तो आवाज़ क्लियर है, फोटो भी क्लियर है, शायद आवाज़ भी क्लियर होगी तो मैं ज़रा सुन लेता हूँ। बिल्कुल क्लियर है, कोई चक्कर नहीं जी, सब क्लियर है, सब कुछ सुनाई दे रहा है, सब कुछ दिख रहा है। <clears throat> थोड़ा सा गला खराब है। तो कैसे हैं आप लोग, क्या हो रहा है? पल्लवी गुड इवनिंग। बाकी स्टूडेंट्स हमारे आ रहे हैं। Geomorphology ख़त्म होने वाला है, खुशियाँ मनाइए। ज्योग्राफी का सबसे बड़ा कंपोनेंट है, सबसे बड़ा पार्ट है एंड आपका कंप्लीट हो रहा है। कुछ नहीं है इससे ज़्यादा जीएस के लिए Geomorphology. ज्योग्राफी ऑप्शनल के लिए ज़रूर है, बट जीएस में इससे ज़्यादा आपको जानने की ज़रूरत नहीं है। एनसीईआरटी से लेके GC Leong, some parts of Savinder Singh physical geography, मैंने सब कुछ कवर कर दिया है। तो जितना कुछ होता है इंडस्ट्री में UPSC CSE के लिए, वो सब कुछ जो पढ़ना होता है वो सब आप पढ़ चुके हैं, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है, यही है, बस इतना ही पढ़ना है। तो अब हम क्या करेंगे, Geomorphology ख़त्म करके कॉन्फिडेंस के लिए क्वेश्चंस करेंगे। हमारा फोकस होना चाहिए अब क्वेश्चंस पर। तो Geomorphology के हम कुछ क्वेश्चंस उठाएंगे एंड उसको अटेम्प्ट करेंगे, अच्छे से करेंगे एंड जहाँ जहाँ जो जो तैयारी में कुछ कमज़ोर कड़ियाँ हैं उनको भी सिल के मजबूत कर देंगे। Good evening Kunal, thank you so much. Geomorphology बहुत इंटरेस्टिंग है, थोड़ा सा मुश्किल होता है अगर समझना है, लेकिन समझ गए तो बहुत सिंपल भी है। Thank you so much. मुझे नहीं कुणाल, अपने आप को thank you कहिए, क्योंकि आपने मेहनत किया, साथ में टिके रहे तो हुआ। तो ठीक है दोस्तों, <clears throat> without wasting further time start करते हैं। तो आप में से जो मुझसे पहली बार जुड़ रहे हैं या आने वाले टाइम में जुड़ेंगे, उनके लिए मेरा नाम Kinjal Choudhary है। मैंने UPSC सिविल सर्विस एग्जाम में 5 UPSC मेंस दिया है, साथ साथ इंटरव्यू भी दिया है। तो मैंने इंटरव्यू प्लस मेंस सब कुछ दिया है एंड अब तक मैंने थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स को मेंटर किया है।
सर जितना आपने करवाया वो मेंस के लिए सफिशिएंट है, मोर देन सफिशिएंट है। सिर्फ जी एस वन के लिए नहीं, जी एस थ्री के लिए भी ये सफिशिएंट है, इतने टॉपिक्स तो मोर देन सफिशिएंट है। जो कराया है पक्का है, बिल्कुल पूरा है। तो दोस्तों जल्दी से जाइए Unacademy Learning App download कीजिए। डाउनलोड करके क्या करेंगे, Kinjal Choudhary सर्च करेंगे और मुझे फॉलो करेंगे। फॉलो करने पे क्या होगा, बहुत सारे मेरे live classes चल रहे हैं। जैसे Geomorphology हुआ वैसे ही हम क्लाइमेटोलॉजी भी कर रहे हैं यहाँ पे। तो क्लाइमेटोलॉजी यहाँ पर दो live classes into three hours की हो चुकी हैं, कल भी है परसों भी है। तो वो सब, वो सब वहाँ पे होने वाली है, फ्री ऑफ कॉस्ट, फ्री में होती है। तो फ्री live classes वहाँ चल रही हैं। तो जाइए Unacademy Learning App download कीजिए, जाके Kinjal Choudhary सर्च कीजिए और कल मेरे क्लास में ज़रूर आइएगा। फुल ज्योग्राफी unacademy पे ज़रूर होगा कुणाल, वहाँ पे हम करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आपको मिलता है स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज। स्ट्रक्चर्ड कोर्स मतलब आप देखिए यहाँ पे पॉलिटी के 32 कोर्सेज, हिस्ट्री के 30 कोर्सेज, ज्योग्राफी के 25 कोर्सेज। वैसे ही आप देखें तो UPSC CSE बैचेस चल रहे हैं, तो 2021 का बैच चल रहा है, 2022 का बैच चल रहा है। तो बैच वाइज हमने कोर्सेज को डिवाइड किया है, तो आपको कंप्लीट प्रिपरेशन वहाँ पर मिलेगी। तो स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज हैं, UPSC में आपको जो चाहिए सिविल सर्विस एग्जाम में वो सब यहाँ पर मिल रहा है। एथिक्स से लेके एसे से लेके आंसर राइटिंग। शुरुआत में क्या होता है, जब आप आंसर लिखने बैठते हैं तो टेंशन हो जाता है, भाई आंसर लिखते कैसे हैं, क्या लिखे, इंट्रोडक्शन क्या, बॉडी क्या, कंक्लूजन क्या, तो ये सब आपको यहाँ पे मिलता है। तो कंप्लीट सिलेबस कवर होगा, ऐसा कुछ नहीं है जो वहाँ नहीं छूटेगा। तो वहाँ पे मेरा प्लस कोर्स भी चल रहा है इस वक्त, वहाँ पर अभी मैं एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी करा रहा हूँ। तो unacademy सब्सक्राइब करने आए तो ज़रूर आइएगा। तो क्या ये कोड यूज़ करेंगे, KC10। तो Subscription के पहले डेली live classes देखिए, एक्सपीरियंस कीजिए, अच्छा लगेगा तो ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे आप। तो दोस्तों पढ़ाई करके टेस्ट भी होता है, चेक कीजिए खुद को, और अगर live classes छूट गया तो रिकॉर्डेड क्लासेस देख सकते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इंडिया के टॉप एजुकेटर्स हैं, ये सब वहाँ पर पढ़ा रहे हैं, तो इन सब का कोर्स आपको मिलता है। तो दोस्तों अगर हम देखें तो इसका Subscription कॉस्ट है, एक साल का कॉस्ट है फोर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़, दो साल का कॉस्ट है सिक्सटी फोर थाउजेंड रुपीज़। इसके सिवा दोस्तों अगर आप KC10 मेरा कोड यूज़ करेंगे तो आपको टेन परसेंट ऑफ भी मिलेगा। तो एक साल की कीमत है थर्टी नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, दो साल की कीमत है fifty seven thousand six hundred. तो हमारे जो दोस्त अफोर्ड कर सकते हैं ज़रूर खरीदें, आपके सफल, आपके एग्ज़ाम में मेहनत को एक बहुत अच्छी बूस्ट मिलेगी, तो आपको एक सही डायरेक्शन मिलेगी, आपकी एनर्जी चैनलाइज होगी। तो आप इसको नो कॉस्ट ई एम आई पे भी खरीद सकते हैं क्रेडिट कार्ड के द्वारा।
तो दोस्तों KC10 क्यों यूज़ करना है? KC10 इसलिए यूज़ करेंगे आप क्योंकि मैं आपको साथ-साथ मेंटर भी करूंगा, हैंड होल्डिंग करूंगा। मैं आपको कंप्लीट जब भी एग्ज़ाम देना है आपके strength, weakness, opportunity, threat, SWOT analysis करूंगा मैं आपका, और उसके बाद आपके लिए क्या प्रिपरेशन करनी है, कैसे करनी है, किसको फोकस करना है, जो आपकी वीकनेस है उसको समझते हुए, आपके स्ट्रेंथ को समझते हुए मैं एनालाइज करूंगा और फिर मैं आपके लिए प्रॉपर गाइडेंस देने वाला हूं कि अब ये सब्जेक्ट पढ़िए, अब ये सब्जेक्ट पढ़िए, प्रॉपर कोर्स बन रहा है। जो लोग 2020 में प्रीलिम्स दे रहे हैं उनके लिए तो मैंने आने वाले 100 दिन का एक एक दिन का हिसाब करके दिया हुआ है, क्या करना है क्या नहीं करना है, शेड्यूल बना के रखा है आने वाले 100 डेज़ का। तो इस तरीके से मैं हैंड होल्डिंग करता हूँ अगर आप KC10 कोड यूज़ करें तो। तो इसमें मैंने जो कुछ अपने 5 मेंस इंटरव्यू में सीखा है वो सब UPSC के रग रग से वाकिफ़ होने के बाद मैं आपके लिए प्लानिंग करता हूँ। तो unacademy डाउनलोड कीजिए। सबसे पहले तो unacademy में हमारा समिट चल रहा है, बहुत सारे दुनिया देश भर के अलग-अलग महान लोग, इंक्लूडिंग आप देख सकते हैं हमारे एक्स प्रेसिडेंट प्रणब मुखर्जी जी, वो भी आए हुए हैं। तो वो सब आपको अलग-अलग लाइफ में जो जो वो सीखेंगे उनके लर्निंग से आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। तो यहाँ पे आइए, ज़रूर देखिए। 2 दिन का प्रोग्राम है, आज एक पहला दिन था, कल भी है, परसों भी है, तो बहुत कुछ सीखने मिलेगा आपको। तो ज़रूर आइए एंड देखिए इसे। ठीक है दोस्तों, तो इसके साथ स्टार्ट करते हैं आज का मैराथ, आज का जो हमारा टॉपिक है ग्लेशियल इरोजन हमने स्टार्ट किया था, तो उसी को करते हैं। गुड इवनिंग मुमताज़, आप तो आज क्लाइमेटोलॉजी वाली क्लास भी अटेंड किए थे, मुझे लगा आप थक गए होंगे, अच्छा लगा लेकिन आप अभी भी यहाँ हैं, ठीक है। तो क्लाइमेटोलॉजी की क्लास चल रही है, ज़रूर देखिए, लाइव क्लास है, काफ़ी चीज़ सीखने मिलेगा आपको, कंसेप्ट्स पूरे क्लियर हो जाएंगे, क्लाइमेटोलॉजी पूरी कवर हो जाएगी, उससे ज़्यादा क्लाइमेटोलॉजी भी नहीं है, उस लेवल पे जाके हम कवर करने वाले हैं, ठीक है। हेलो पूजा, गुड इवनिंग, आप भी थी आज क्लाइमेटोलॉजी वाली क्लास, होप पसंद आई हो आप लोगों को, चीज़ें सीखनी मिली हो, काफ़ी चीज़ आप सीखे हो, ठीक है। <clears throat> ठीक है, तो हमने क्या देखा था, ग्लेशियर चलती है तो मिट्टी को, ज़मीन को खरोदते हुए चलती है, तो दो प्रकार से चलती है, एक को हम कहते हैं एब्रेजन, दूसरा होता है उसे हम कहते हैं पॉलिशिंग। तो एब्रेजन करती है और पॉलिश, एब्रेजन करती है और प्लकिंग करती है, यही देखा था हमने।
ये देखिए यहाँ पे हमने देखा था एब्रेजन करती है, और दूसरे जगह इसको जब नोच के पत्थर को निकाले तो इसे क्या कहते हैं? प्लकिंग। और जब साफ साफ ऐसे चले तो इसे कहते हैं एब्रेजन। जब एब्रेजन चलती है तो पत्थरों पे चमकता हुआ लाइन बनता है, चमकता हुआ लाइन बनता है कुछ इस प्रकार से। इसको क्या कहते हैं? ऐसे ऐसे चमक जाती है पत्थर पॉलिश मार के, तो इनको क्या कहते हैं? ये होते हैं डैश मार्क। क्या कहते हैं? कौन से मार्क होते हैं? डैश में क्या होगा? They are the striation marks. याद आ रहा है कुछ? कुछ किया था? Striation marks. <clears throat> Yes. तो अगर हम देखें तो ये देखिए, ये जो लाइन आपको दिख रही है यहाँ पे, ये सब क्या है? स्ट्राइशन मार्क्स है। ये सबूत है कि इस प्रकार से ग्लेशियर चली है तो पत्थर ने क्या किया है? ज़मीन को घिसा है। देखा था? तो एब्रेजन होता है, दूसरी तरफ होता है प्लकिंग। ये देखिए यहाँ पे कैसे पत्थर को नोचा है और नोच के खरोचते हुए चलते हुए पत्थर गई है। ठीक है, तो वैसे ही हमने देखा था मोरेन होता है। मोरेन कैसे बनता है? तो जब ग्लेशियर चल रही है तो साथ में मिट्टी को लेके तोड़ते हुए मिट्टी के पत्थर को तोड़ रही है, और साथ में देखिए इस प्रकार से वो वॉल को तोड़ रही है, और वॉल को तोड़ते हुए ये पत्थर के टुकड़े देखिए यहाँ पे इनको लेके जा रही है। तो ये क्या बना रही है? मोरेन बना रही है। वैसे ही ग्लेशियर का जहाँ पे टंग है, स्नाउट जिसे कहते हैं, तो यहाँ पे भी देखिए कुछ पत्थर बड़े-बड़े मिट्टी के टुकड़े रखे हुए हैं, ये भी क्या है? टर्मिनल मोरेन है। वैसे ही जो बीच में ये जो साइड में मोरेन है, इसको क्या कहते हैं? लैटरल मोरेन कहते हैं। जब एक ग्लेशियल मोरेन दूसरी ग्लेशियल मोरेन दोनों मिल जाएं तो बीच में क्या होगा? ऐसे मिट्टी जमा होगी, तो इसको क्या कहते हैं? मीडियल मोरेन। <laughs> पूजा पूछती है सर आप पूरे दिन में कितनी, कितना चाय पीते हो? आह, तो मैं जो चाय पीता हूँ वो मैं, मैं पीता हूँ ब्लैक टी पीता हूँ नींबू के साथ। तो ऐसा अनु एस्टिमेट है कि मैं शायद पाँच नींबू पी जाता हूँ एक दिन में। तो गर्म पानी नहीं पीने से मेरा गला ख़राब हो जाता है बहुत जल्दी, तो इसलिए मैं हेल्दी वाली चाय पीती, पीता रहता हूँ। वो नॉर्मल चाय दो तीन प्याली से ज़्यादा नहीं, बट हाँ करीबन करीब ये मैं तीन बॉटल पीता हूँ गर्म पानी वाला चाय।
ठीक है। <laughs> तो क्यूरियोसिटी भी क्या चीज़ है, अलग अलग सवाल आते हैं, बहुत बढ़िया। ठीक है, फिर हमने देखा था सर्क। सर्क क्या है? ये ये आप देख रहे हैं, ये है सर्क। सर्क तो दिस इज सर्क। यहाँ से ग्लेशियर, यहाँ पे स्नो गिरता है, स्नो गिरता है, धीरे धीरे कॉम्पैक्ट होता है, कॉम्पैक्ट होके ग्लेशियर बन जाता है और आगे की तरफ चलता जाता है। तो this is called as cirque. जब सर्क चलेगा तो ग्लेशियर इरोड करेगा, यहाँ से भी इरोड, यहाँ से भी इरोड, यहाँ से भी इरोड। तो इस प्रकार से दीवार पहाड़ को देखें तो अलग अलग जगह से पहाड़ क्या होता है, फ्लैट होता जा रहा है। तो ये कैसा स्ट्रक्चर बनाएगा, पिरामिड के जैसा देखिए पीक बना रहा है, तो इसको कहते हैं पिरामिड, पिरामिडल पीक। फिर देखिए, फिर देखिए यहाँ पे, फिर देखिए आप यहाँ पे, ये जो यहाँ से भी एक सर्क चला, यहाँ से भी एक सर्क चला, तो इस प्रकार से इसको दोनों साइड से यहाँ पे इरोजन मिलेगा, इरोजन होगा इसका। एक यहाँ से इरोड कर रहा है, यहाँ से इरोड कर रहा है, यानी कि कोई इस प्रकार से इसको ऐसे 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 इरोड करते हुए कुछ ऐसा करता जाएगा। तो इस प्रकार से इसको कहते हैं एरेट, इसको कहते हैं एरेट। तो ये जो लंबी सी चाकू के जैसी, चाकू के जैसी लंबी सी जो दीवार है, जो कि दो अलग अलग, दो अलग अलग सर्क से निकलने वाले ग्लेशियर को सेपरेट करे, तो उसे एरेट कहते हैं। याद आ रहा है कि भूल गए हैं आप लोग? सब कुछ याद है ना? देखिए ग्लेशियल landforms जो होते हैं थोड़े से मुश्किल होते हैं, क्योंकि हम लोगों ने, मोस्ट ऑफ द लोगों ने, हम लोगों ने देखे नहीं हैं, तो इसलिए इसको विजुअलाइज कराना पड़ता है, तो चीज़ें इजीली समझ आती हैं। हम लोग क्या है, नदी वाले landforms ज़्यादा देखे हैं, ग्लेशियल landforms हम लोगों में किसी ने देखा नहीं होगा, बहुत कम लोग होंगे जो देखे होंगे, मुमताज़ शायद देखे हैं, तो बाकी हम लोगों में से तो मैंने भी खाली किताबों में ही देखा है और मूवीज़ में देखा है। ठीक है, नेक्स्ट हमने देखा था बर्गश्रुंड, यानी गड्ढा, जो एवरेस्ट मूवी में ऐसी सीढ़ी लगा के पार करते थे, दैट वाज बर्गश्रुंड। फिर हमने यू शेप्ड वैली देखी थी इस प्रकार से, फिर हैंगिंग वैली देखी थी, कैसे देखिए इस प्रकार से बड़ी ग्लेशियर ने लंबा गहरा गड्ढा किया, जब ग्लेशियर चली गई तो इस प्रकार से वाटरफॉल देखने मिल रहा है। तो ये क्या था, हैंगिंग वैली। कुछ नियाग्रा फॉल्स देखा है आपने पिक्चर में, फोटो में, कुछ ऐसा ही चारों तरफ से वाटरफॉल है और चारों तरफ से पानी गिर रहा है, तो कुछ वैसी ही हैंगिंग वैली बन रही है। फिर आप देखिए landforms ऑफ इरोजन में रोश माउंटोनी हमने देखा था, एक साइड से एब्रेजन, दूसरे साइड से प्लकिंग।
ठीक है, फिर हमने क्रैग एंड टेल डिपॉजिट देखा था। क्रैग एंड टेल डिपॉजिट में क्या था? हार्ड पत्थर और सॉफ्ट मिट्टी का टिला, तो इसको कहते हैं क्रैग एंड टेल डिपॉजिट। <clears throat> फिर देखिए ग्लेशियल टिल, जब ग्लेशियर चल रही है तो मिट्टी के टुकड़े हैं, उनको लेके जा रही है, तो इसको क्या कहते हैं? ग्लेशियल टिल कहते हैं। अचानक से कहीं पत्थर छोड़ गई तो इसको क्या कहेंगे? इरेटिक्स कहेंगे। तो ये सब तो हमने देख लिया था। तो अब स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर डिपोजिशनल लैंडफॉर्म से। तो अब हुआ क्या, ग्लेशियर हो गई कमज़ोर, ग्लेशियर हो गई कमज़ोर, यानी पिघलने वाले स्टेज में आ गई है। अगर लाइफ साइकिल देखें तो अब क्या शुरू हो गया है, अब देखें तो अब जो शुरू हो चुका है ग्लेशियल रिट्रीट शुरू हो गया है। क्या मतलब होता है इसका ग्लेशियल रिट्रीट का? कुछ इस प्रकार से हमने देखा था आइस एज में ग्लेशियर यहाँ तक आ गए थे, कुछ यहाँ तक आ गए थे, तो अब ग्लेशियर कहाँ है? यहाँ तक ही है। तो यानी कि ग्लेशियर अब क्या हुई है, इस टाइम पे पिघलना स्टार्ट हुई तो पीछे जाने लगी होगी। तो अब ग्लेशियल रिट्रीट स्टार्ट हो चुका है, यानी कि ग्लेशियर सब पिघलने शुरू हो चुके हैं। तो जब ग्लेशियर्स पिघलने लगेंगे तो लैंडफॉर्म क्या होगा? एक अलग डिपोजिशनल लैंडफॉर्म बनेगा, उनके डिपॉजिट होने से कुछ लैंडफॉर्म बनेगा। तो वो जो landforms हैं उनको अब हम देखेंगे, आइस के मेल्टिंग से हो रहा है। तो पहला लैंडफॉर्म है एस्कर। एस्कर क्या हुआ, कुछ इस प्रकार से देखिए ग्लेशियर चल रही है, ग्लेशियर चल रही है, चल रही, चल रही है, और इसके बीचों बीच प्रेशर से अंदर में क्या हुआ, ग्लेशियर पिघली, ग्लेशियर पिघली और टनल बना दिया। इस ग्लेशियर ने देखिए यहाँ पे टनल बना दिया। अगर ये टनल बना देगी इस प्रकार से तो पानी इसके अंदर से निकलेगी, तो कुछ ऐसे ही लगेगा जैसे नदी चल रही हो ग्लेशियर के बीचों बीच। तो यहाँ पे देखिए कुछ इस प्रकार से ग्लेशियर के अंदर नदी चल रही है। अगर नदी चलेगी तो साथ में क्या करेगी, उसको डिपॉजिट करेगी, उसको डिपॉजिट करेगी। कुछ जब नदी चलेगी तो साथ में सेडिमेंट्स लेके उसे डिपॉजिट करती हुई जाएगी, उसे डिपॉजिट करती हुई जाएगी। तो यहाँ पे देखिए कैसे नदी चल रही है और यहाँ पे वो कुछ सेडिमेंट्स डिपॉजिट कर रही है सांप के जैसा। ये देखिए, क्योंकि नदी ऐसे चल रही थी ग्लेशियर के अंदर, नदी कहना गलत होगा, सब ग्लेशियल मेल्ट वाटर है। ग्लेशियर के अंदर बस पानी की धारा है, हल्की सी इस प्रकार से स्ट्रीम है जो चल रही है। तो वो जब चल रही है तो इस प्रकार से मिट्टी देखिए यहाँ पे डिपॉजिट कर रही है। सालों बीत गए, ग्लेशियर पीछे चली गई यहाँ से, अब यहाँ पर है। तो अब क्या हो गया, इस प्रकार से ग्लेशियर बर्फ खत्म, बस मिट्टी छूट गई। तो अब क्या दिखता है ज़मीन में, इस प्रकार से बस मिट्टी के टिले दिखते हैं सांप के जैसे शेप के। तो इनको क्या कहते हैं, एस्कर्स कहते हैं। क्लियर है एस्कर्स, सबको समझ आ गया?
ठीक है, नेक्स्ट देखेंगे हम ड्रमलिन्स। ड्रमलिन्स, तो ये क्वेश्चन आया हुआ है ज्योग्राफी ऑप्शनल में, सिंपल सा क्वेश्चन है, जीएस में भी आ सकता है। तो होता क्या है, जरा सा आप लोगों के लिए आपको एक वीडियो दिखाएं। तो ये ग्लेशियर है, ठीक है, ग्लेशियर के नीचे ये देखिए पानी बह रही है, ये ग्लेशियर है, ग्लेशियर के नीचे देखिए पानी बह रही है। जब पानी बह रही है तो यहाँ पे देखिए पानी में रुकावट आना शुरू हुआ, तो देखिए और पिघली और पिघली, यहाँ पे और रुकावट आ रहा है, तो इस प्रकार से मिट्टी उठ गई है। अब देखिए क्या हो रहा है, पानी देखिए और ऐसे रुकावट आया, तो अब क्या हुआ, और एक लेयर मिट्टी की जमी। कुछ टाइम में और एक पत्थर को ऐसे और एक मिट्टी की लेयर यहाँ पे जमेगी। तो देखिए कैसे यहाँ पे मिट्टी की लेयर जमती जा रही है, ग्लेशियर ऐसे चल रही है, देख रहे हैं। तो जैसे जैसे ग्लेशियर चल रही है नीचे में इस प्रकार से पानी पिघल के जो चल रही थी उसके नीचे वो क्या कर रही थी, मिट्टी डिपॉजिट कर रही थी। तो इस प्रकार से जब ग्लेशियर चलेगी तो ग्लेशियर तो क्या टू डायमेंशन में तो इस तरीके से एक यहाँ पे मिट्टी बनाएगी, एक यहाँ, एक यहाँ, अलग अलग जगह पे मिट्टी इस प्रकार से देखिए जमा रही है। ये देखिए कैसे ग्लेशियर चल रही है, अंदर में पानी बह रही थी और ये पानी देखिए कैसे मिट्टी जमा रही है। अब क्या हुआ, कई साल बीत गए, ग्लेशियर हट गई, तो आपको दिखा एक ड्रमलिन यहाँ, देखिए दूसरा ड्रमलिन यहाँ, तीसरा वहाँ दिखेगा कहीं, चौथा यहाँ दिखेगा, पांचवा पीछे दिखेगा। तो इस प्रकार से जब ग्लेशियर चल रही थी इसके ऊपर, जब ग्लेशियर इसके ऊपर ऐसे चल रही थी तो इसके नीचे जो पानी चल रही थी वो कुछ इस प्रकार के मिट्टी के टिले बना रही है। तो जिस प्रकार से मिट्टी के टिले बना रही है तो उन्हीं को क्या कहते हैं, ड्रमलिन कहते हैं। ये क्या है, ड्रमलिन है, दिस इज ड्रमलिन, ड्रमलिन। तो ये जो छोटा वाला साइड है और ये लंबा वाला साइड है, तो आप देखें तो छोटा वाला साइड से लंबे वाले साइड की तरफ ऐसे ग्लेशियर चली है। तो this was the direction of the glacial movement. इस केस में देखें तो कुछ ऐसे ग्लेशियर चली है, तो इसको कहते हैं ड्रमलिन। रियलिटी में एक ड्रमलिन एक साथ नहीं होती, ग्रुप में होते हैं ये ड्रमलिन्स। ये ड्रमलिन्स ग्रुप में होते हैं, एक साथ रखे हुए रहते हैं यहाँ से वहाँ तक।
दर्जनों के भाव में रहते हैं इस तरीके से। तो इन्हीं को जब एक साथ ज़मीन में देखेंगे तो ढेर सारे ऐसे ड्रमलिन्स देखने मिलेंगे। तो इसलिए इसको कहा जाता है बास्केट ऑफ एग टोपोग्राफी। दूर से देखोगे तो लगेगा जैसे अंडे रखे हुए हैं एक तरी दर्जनों में, तो इसलिए इनको कहा जाता है बास्केट ऑफ एग्स टोपोग्राफी। तो दिस इज ड्रमलिन। कैसा होता है? जैसे चम्मच उल्टा रखा हुआ हो, कैसा होता है? इन्वर्टेड स्पून, उल्टा चम्मच जैसा होता है, उल्टा चम्मच जैसा। तो क्लियर है क्या है ड्रमलिन? बहुत कॉम्प्लिकेटेड कंसेप्ट है, मुझे मालूम है थोड़ा मुश्किल है, आप कहें तो फिर से वीडियो चला सकते हैं, तो आप बस कहिए। मुमताज़, देखा है आपने ड्रमलिन? आई डाउट, मुझे नहीं लगता इंडिया में कहीं ड्रमलिन होता होगा, वरना हमारे यहाँ कोई ना कोई तो पढ़ा गया होता हमें, वहाँ पे हम ड्रमलिन देखा है। तो चलिए वीडियो देखते हैं वापस। अब समझिए हो क्या रहा है। अब एक बार मैं आपको समझा देता हूँ इस बार वीडियो देखने के लिए। तो देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, पहले समझा देता हूँ फिर ध्यान से देखिएगा, ठीक है। तो हो क्या रहा है, ये बर्फ़ की शीट है, ग्लेशियर है, तो ग्लेशियर ऐसे ही चल रही है, लेकिन ग्लेशियर ये कौन से फेज में चल रहा है? ग्लेशियल मेल्ट है ना, बर्फ़ पिघल रही है। तो ये ग्लेशियर तो चल रही है लेकिन कमज़ोर हो चुकी है। तो इसके जो नीचे में जो पानी है, इसके नीचे में बर्फ़ जो है वो ज़मीन के कांटेक्ट में जो बर्फ़ है वो पिघलनी शुरू हो चुकी है। तो जब ग्लेशियर चल रही है तो नीचे पानी भी चल रहा है उसके साथ साथ, एक पानी भी चल रहा है उसके साथ साथ। जब ये पानी चल रहा है तो साथ में कहीं कहीं पे कुछ डिस्टर्बेंस की वजह से वो कुछ ऐसा स्ट्रक्चर बनाता है, और वो लेयर बाय लेयर मिट्टी इसमें एक बार जब बन गया तो इसी पे मिट्टी इस प्रकार से layer by layer, layer by layer, layer के ऊपर लेयर जमती जाती, जमती जाती, जमती जाती है, और कुछ इस प्रकार से मिट्टी के पहाड़ बन जाते हैं जो कि कुछ एक किलोमीटर तक लंबे हो जाते हैं और 500 मीटर ऊंचे भी हो सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार के मिट्टी के पहाड़ आपको देखने मिलेंगे। तो इसमें एक लेयर, दो लेयर, तीन लेयर ऐसे देखने मिलेगा। स्ट्रक्चर कैसा होगा? जैसे उल्टा चम्मच हो। अब देखिए इसको, ग्लेशियर है, पानी चल रही है नीचे, ग्लेशियर इस दिशा में चल रही है, ये देखिए ग्लेशियर इस दिशा में चल रही है, पानी देखिए बह रही है, पानी बही, यहाँ पे एक पत्थर टूटा, ये देखिए पत्थर टूटा है। अब यहाँ पर देखिए पानी क्या हो रहा होगा, वैसे चल रहा है इसके ऊपर से बह के। अब देखिए जब इसके ऊपर से इस प्रकार से बह के चल रहा है तो देखिए कैसे एक लेयर की मिट्टी जमी, एक लेयर की मिट्टी जमी, मिटा रहा हूँ मैं, ये देखिए एक लेयर, दो लेयर, तीन लेयर, और देखिए और एक लेयर अभी चलेगा, चार लेयर, थोड़ी देर में और एक लेयर इसके ऊपर जमेगा, पांच लेयर, छः लेयर, इस तरह से बनता जाएगा, बनता जाएगा।
तो यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है, मिट्टी जमती जा रही, जमती जा रही, जमती जा रही है और ग्लेशियर चलता जा रहा है, सालों के साल बीतते जा रहे हैं और ये ऊंचा होता जा रहा है। अब ग्लेशियर तो लंबे चौड़े एरिया में चल रहा होगा, तो एक ड्रमलिन यहाँ बनेगा, दूसरा ड्रमलिन यहाँ बनेगा, तीसरा यहाँ, चौथा यहाँ, पांचवा यहाँ, छठा यहाँ। तो इस प्रकार से आप ड्रमलिन देखेंगे तो ढेर सारे एक साथ देखेंगे। ये देखिए एक बना है, सालों के साल बीत गए, ग्लेशियर पूरी की पूरी पिघल के निकल गई, ग्लेशियर हट गई, ग्लेशियर मेल्ट हो चुकी है। तो एक ड्रमलिन यहाँ, दूसरा यहाँ, तीसरा भी कहीं होगा, चौथा भी कहीं होगा, पांचवा भी कहीं होगा। तो इस प्रकार से एक साथ ढेर सारे ड्रमलिन आपको देखने मिलेंगे। तो ये जो स्ट्रक्चर बनेगा जहाँ पे ढेर सारे ड्रमलिन एक साथ होंगे, इसको क्या कहेंगे? बास्केट ऑफ एग टोपोग्राफी। अब क्लियर हुआ? अब क्लियर हो गया? चलिए बहुत बढ़िया मुमताज। चलिए अगला देखेंगे हम आउटवॉश प्लेन्स। आउटवॉश प्लेन्स तो देखिए हो क्या रहा है, हो यूं रहा है कि जब ये ग्लेशियर चल रहे हैं तो इनसे पानी पिघल के निकल रही है। ग्लेशियर पिघलती है तो देखिए यहाँ पे हमने कितना अच्छा जिफ के थ्रू देखा था ये, ये देखिए, ये देखिए ग्लेशियर यहाँ पे क्या हो रही है, पिघल रही है। तो ग्लेशियर पानी में बन रहा है पिघलने पे, है ना। तो ग्लेशियर जब पिघल रहा है तो इससे पानी की धारा निकल रही है, सही बात है। गंगोत्री से गंगा निकलती है, यमुनोत्री से यमुना निकलती है, तो ग्लेशियर ही है ना जो पिघलती है और उससे पानी निकलना शुरू होती है। तो इसी प्रकार से जब ग्लेशियर पिघली होगी, जब ग्लेशियर पिघली होगी तब क्या हुआ होगा, यहाँ से देखिए पानी की धारा निकली होगी, हल्की हल्के स्ट्रीम्स ऑफ वाटर, पानी की धारा इस प्रकार से निकली होगी, है ना। जब ये पानी की धारा निकली होगी, जब ये पानी की धारा निकली होगी तो क्या हुआ होगा, जो मिट्टी होगा यहाँ पे टर्मिनल मोरेन पे, टर्मिनल मोरेन पे मिट्टी होगा, तो ये टर्मिनल मोरेन वाला मिट्टी यहाँ पे जो जमा किया था ग्लेशियर ने, उसको वो क्या करेगी, पानी की धारा जैसे नदी लेके जाती है वैसे ही अपने साथ कैरी करेगी, कैरी करेगी। ये जब कैरी करेगी नदी तो क्या होगा, तो सबसे पहले जो सबसे बड़े वाले सेडिमेंट होंगे, जो सबसे बड़े बड़े सेडिमेंट होंगे वो यहाँ पर कहीं पर गिरेंगे। कोर्स सेडिमेंट्स, कोर्स सेडिमेंट्स यहाँ पे गिरेंगे। थोड़ा आगे जाएंगे तो मीडियम सेडिमेंट्स, और आगे जाएंगे तो फाइन सेडिमेंट्स, छोटे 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 सेडिमेंट्स। तो इस प्रकार से, इस प्रकार से ये जो प्लेन बन रहा है, ये जो प्लेन बन रहा है, इसको क्या कहेंगे? आउटवॉश प्लेन्स। तो ये क्या है? आउटवॉश प्लेन्स है। तो इसमें क्या होगा? Largest sediments are dropped first forming alluvial fans. ये जो सेडिमेंट्स यहाँ पे गिरे हैं, while the finer sediments are deposited far away. Finer sediments यहाँ पे डिपॉजिट होते हैं फार अवे, बड़े सेडिमेंट्स ग्लेशियर के स्नाउट पे डिपॉजिट हो जाते हैं। तो ये आपने देखा होगा, ये आपने बहुत देखा होगा, कहीं भी देखिए ऊंचे पहाड़ पे जैसे ही जाएंगे आप आउटवॉश प्लेन्स ज़रूर देखेंगे। मुमताज़ को कह रहा हूँ मैं, बाकी तो मुश्किल है, पूजा तो हमारी राजस्थान से है तो मुझे मुश्किल है, आपने तो नहीं देखा होगा, मैंने भी नहीं देखा है टू बी फ्रैंक। ठीक है, तो ये समझ आया आउटवॉश प्लेन्स क्या है। बहुत बढ़िया। ठीक है, अगला देखते हैं हम, अगला देखते हैं हम केम्स। केम्स, केम्स क्या है, केटल लेक्स क्या है। तो ये देखिए, ये देखिए अब क्या हो रहा है, जब ग्लेशियर चल रही है, जब ग्लेशियर चल रही है, ये देखिए जब ग्लेशियर चल रही थी तो कुछ उस प्रकार से हुआ यूं। सबसे पहले केम्स है क्या ये देख लेते हैं। तो कुछ इस प्रकार से ऊंचे ऊंचे कुछ पहाड़ दिखते हैं बीच बीच में छूटे हुए, इनको कहते हैं केम्स। ये जो यहाँ पे छूट गए ना, ये जो है, ये जो है, ये क्या है, केम्स है। ये क्या है, केम्स है। तो अब देखिए केम्स में क्या हो रहा है। ठीक है, अब देखिए केम्स कैसे बने। तो हुआ यूं, जब ग्लेशियर चल रही थी, जब ग्लेशियर चल रही थी तो उसमें इस प्रकार से आपको अगर मैं दिखाऊं, ये देखिए यहाँ पे ये, हम्म, हाँ ये देखिए यहाँ पे जब ग्लेशियर चल रही है तो साइड से इसने पहाड़ को काटा, तो कई बार क्या हुआ, इस ग्लेशियर पर एक पहाड़ का बड़ा बड़ा सा टुकड़ा आके इस पर गिर गया ऐसे ग्लेशियर के ऊपर। तो जब ग्लेशियर चल रही है तो साथ में कुछ इस प्रकार से जब वो चल रही है तो साथ में साथ में कुछ एक चीज़ दिखाऊं आपको। हाँ, तो जब ग्लेशियर चल रही है तो ये पहाड़ का टुकड़ा, ये पहाड़ का टुकड़ा यानी पत्थर, इसको लेके चलने लगी, लेके चलने लगी। फिर फाइनली मीलों चली, मीलों चली, फिर फाइनली टाइम आया ग्लेशियल मेल्टिंग का। जब टाइम आया ग्लेशियल मेल्टिंग का तो अब ग्लेशियर पिघलना शुरू। अब ग्लेशियर पिघलना शुरू तो क्या होगा, ग्लेशियर पिघल रही है, पिघल रही है, पिघल रही है। जैसे जैसे पिघलती जा रही है ये पत्थर धीरे धीरे अंदर की तरफ कुछ ऐसे हो रहा है, यानी दबता जा रहा है, दबता जा रहा है, दबता जा रहा है, कुछ ऐसे, कुछ ऐसे ही होगा ना। इस पे ग्लेशियर पे पत्थर रखा है, ग्लेशियर का पानी, पत्थर पिघल रहा है, पानी बन रहा है, और ये पत्थर क्या होता जाएगा, अब नीचे गिरता जाएगा। तो यानी कि, तो यानी कि अगर मैं यहाँ पे ये देखूं तो यानी कि ये जो पत्थर है, अब जब ग्लेशियर पिघल जाएगा तो ये पत्थर यहाँ पे सालों बाद ये पत्थर यहाँ पे इस प्रकार से पड़ा हुआ मिलेगा। तो इसी को कहते हैं, ये जो पत्थर से बना इसी को कहेंगे ग्लेशियर, इसी को कहते हैं केम्स। इसके सिवा, इसके सिवा और भी पत्थर यहाँ पे क्या होते हैं, फिर डिपॉजिट होना शुरू हो जाएगा। तो उससे भी एक बार बनना शुरू हुआ तो इसके ऊपर और मिट्टी जमेगा, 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 जमेगा और केम्स बनता जाएगा। लेकिन शुरू कैसे हुआ, जब ग्लेशियर चली तो एक पत्थर टूट के इसके ऊपर गिरा हुआ है। जब ग्लेशियर पिघलती गई, पिघलती गई तो ये मिट्टी का पत्थर उसके ऊपर आके जमता गया, जमता गया, जमता गया। ठीक है, तो ये क्लियर है, तो ये समझ आया। अब देखिए, अब देखिए <clears throat> kettle lakes क्या है, केटल लेक्स क्या है। तो होया यूं, हुआ यूं कि जब ग्लेशियर इस प्रकार से चल रही थी तो अब क्या हुआ, ग्लेशियल मेल्टिंग शुरू हुआ। तो जब ग्लेशियल मेल्टिंग हुई तो इस दौरान कुछ ग्लेशियर के ब्लॉक्स ऑफ आइस ऐसे यहाँ पर छूट गए और मेन ग्लेशियर पीछे रह गई इस प्रकार से। कभी ग्लेशियर यहाँ तक थी, फिर क्या हुआ, ग्लेशियर पिघलनी शुरू हुई। तो जब पिघली तो ये बड़े-बड़े आइस के टुकड़े यहाँ पर आप देखें तो ऐसे छूट गए, आइस के टुकड़े यहाँ पर ऐसे छूट गए और क्या रह गया, ग्लेशियर ऐसे ही रह गई यहाँ पे। ये देखिए ग्लेशियर। तो अब क्या होगा, यहाँ पर ब्लॉक्स ऑफ आइस पड़ी हुई है, ये ब्लॉक्स ऑफ आइस देखें तो पड़ी हुई है, और यहाँ पर अगर हम देखें तो हमारा मेन ग्लेशियर पड़ा हुआ है। तो अब क्या हो रहा है, ये ग्लेशियर पिघल रहा है, ये ग्लेशियर पिघल रहा है, साथ में धाराएं निकल रही हैं और इस धाराओं के साथ में मिट्टी भी आ रही है, आउटवॉश प्लेन जिससे बनता है, सही बात है, आउटवॉश प्लेन भी बन रहा है तो मिट्टी भी आ रही है। तो ये जब मिट्टी आएगी, ये जब मिट्टी आएगी तो क्या करेगी, आसपास मिट्टी बहाते हुए लेके जाएगी, मिट्टी बहाते हुए लेके जाएगी। लेकिन जब वो इस ब्लॉक ऑफ आइस के पास आएगी, जब वो इस ब्लॉक ऑफ आइस के पास आएगी तो यहाँ पे जमने लगेगी, बाकी हर जगह भी जमेगी, यहाँ पर जमेगी ऐसे, लेकिन आइस जहाँ पे होगा वहाँ पे क्या होगा, उसको पार नहीं करके उसके चारों तरफ इस तरह से जमने लगेगी, लेकिन आइस जहाँ पे वो एज इट इज़ वहीं पर रहेगा। तो ये सालों तक होता रहेगा, आइस का ब्लॉक इस प्रकार से छूटा रह जाएगा और मिट्टी इसके आसपास पूरी जगह पे जमनी शुरू हो जाएगी। तो इस प्रकार से चारों तरफ आप देखोगे तो क्या हो रहा है, यहाँ पे ब्लॉक्स ऑफ आइस है, इसके आसपास मिट्टी जमनी शुरू हो गई। कई साल बीत गए, कई साल बीत गए, वो जो ब्लॉक ऑफ आइस थी बीच में वो भी पिघल के पानी बन गया और उसके चारों तरफ देखें तो क्या हो गया, पुराना ग्लेशियल आउटवॉश का सेडिमेंट्स रह गया, ग्लेशियल आउटवॉश का सेडिमेंट्स रह गया। तो अब देखेंगे तो क्या दिखेगा, ये ब्लॉक ऑफ आइस पिघल के आपको इस प्रकार से लेक बनाता हुआ दिखेगा। तो इसी को क्या कहते हैं, केटल लेक, इसी को कहते हैं केटल लेक। अब बताइए क्या दिक्कत है, क्या समझ नहीं आया? तो आगे बढ़ेंगे एरिड इरोजन पर, आज का टॉपिक। इसमें क्या डाउट है, कहाँ पे मेरे साथ जुड़े? <laughs> ओके ओके ठीक है, मुम-, ऑल क्लियर मुमताज़, बहुत बढ़िया। तो देखा है मुमताज़ आपने आउटवॉश प्लेन्स शायद देखा होगा। कश्मीर में कहाँ रहते हैं आप? आउटवॉश प्लेन्स तो शायद आपने देखा होगा, क्योंकि मैंने काफ़ी सुना है, जो दोस्त हमारे, अ, ट्रैकिंग पे जाते हैं हिमाचल वगैरह भी, वो लोग तो देखे ही हैं, तो वो तो देखा है। ठीक है, तो नेक्स्ट अगर हम देखें, नेक्स्ट अगर हम देखें तो मैकेनिज्म देखें एरिड इरोजन का। मैकेनिज्म अगर हम देखें एरिड इरोजन का, तो ये देखिए क्या है यहाँ पे, डल लेक लाल चौक, क्या बात है, श्रीनगर में, बहुत बढ़िया। ठीक है, तो <clears throat> अब मुमताज़ का आपने तो जो देखा है वो तो आपने ग्लेशियल इरोजन देखा है, तो पूजा जी आपके लिए भी एरिड इरोजन, पधारो मारा देश राजस्थान, राजस्थान आए तो आपका देखिए लैंडफॉर्म जो है, तो आपने बहुत देखा है ये सब, आप ही वाला लैंडफॉर्म देखने मिलेगा।
चलिए तो देखिए मैकेनिज्म क्या है एरिड इरोजन का। तो डेजर्ट रीजन्स अगर हम देखें, डेजर्ट रीजन्स अगर देखें तो ये वो लैंडफॉर्म है जो बनते हैं उन रीजन्स में जहाँ पर बारिश कम होती हो। कितनी कम? पाँच इंच से भी कम। साथ साथ क्या होता है, हाई टेम्परेचर हो और हाई इवेपोरेशन हो, यानी ड्राई हो, हवा क्या हो, पानी क्या हो, इवेपोरेट करता हो। तो इस प्रकार से जो लैंडफॉर्म बनता है उसको हम कहते हैं डेजर्ट रीजन्स वाला डेजर्ट रीजन हुआ। ठीक है, तो यहाँ पे अगर जाहिर सी बात है, जाहिर सी बात है अगर पानी नहीं है, पानी नहीं है तो यहाँ पर कौन लैंडफॉर्म बनाएगा, कौन मिट्टी काटेगा, कौन पहाड़ काट सकता है अगर पानी नहीं है, ग्लेशियर भी नहीं है, तो बचा क्या? हवा। तो बस हवा ही काटेगी। तो जब विंड, तो यहाँ पे मेन फैक्टर क्या है, यहाँ पर जो मेन फैक्टर है आप देखें तो विंड है। यहाँ पर मेन फैक्टर जो इरोजन के पीछे है वो विंड है। तो विंड के वजह से यहाँ पर मेन इरोजन हो रहा है। तो दिस इज, तो विंड को ही कहेंगे एओलियन, यानी एयर से होने वाला इरोजन। तो एओलियन इरोजन जिसे हम कहते हैं। ठीक है, देखिए ऐसा कहना गलत होगा कि पानी का बिल्कुल रोल नहीं है। अगर हम ज्योग्राफी ऑप्शनल पढ़ें तो उसमें बहुत सारे लैंडफॉर्म हम देखते हैं ऐसा, क्योंकि इनिशियली विंड इरोजन का भी रोल होता है, बाद में पानी का भी रोल देखने मिलता है, लेकिन लिमिटेड एक्शन ऑफ वाटर होता है। ऐसा नहीं कह सकते कि ज़ीरो होता है, थोड़ा सा होता है। तो अब देखिए विंड इरोजन तीन प्रकार से होती है। Number one deflation, number two abrasion, number three attrition. तो आइए इनको एक एक करके देखते हैं। देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, इस प्रकार से हवा चल रही है, तो जो ज़मीन में लूज मिट्टी है, जो लूज मिट्टी है ज़मीन में, उसका क्या हो रहा है, हवा क्या कर रही है, उसको अपने साथ उड़ाते हुए ले जा रही है, उड़ाते हुए ले जा रही है। ये देखिए उड़ाते हुए ले जा रही है। तो इसको कहते हैं डिफ्लेशन, यानी कि lifting and blowing away of loose sediments from the ground. Lifting away and blowing away, यानी ये जो मिट्टी थी जो लूज है, हवा चली तो इसको क्या की, उठा दी और उड़ा दी, तो इसको क्या कहते हैं, डिफ्लेशन।
तो डिफ्लेशन होगा तो क्या होगा? मिट्टी नीचे चली जाएगी, मिट्टी नीचे चली जाएगी, तो लोअरिंग ऑफ द ग्राउंड होता है। कई बार तो डिफ्लेशन हॉलोज के वजह से ओएसिस भी बन जाता है। ओएसिस क्या होता है जानते हैं? तो कई बार ओएसिस भी बनता है इसके वजह से, समझेंगे अभी हम, सब आएगा, ठीक है। नेक्स्ट है एब्रेजन। नेक्स्ट है एब्रेजन। एब्रेजन में क्या हुआ? एब्रेजन में क्या हुआ? जब मिट्टी चल, जब हवा चली तो वो जो मिट्टी हवा में उड़ रही है, वो जो मिट्टी हवा में उड़ रही है वो इस पत्थर से टकराएगी, और जब पत्थर से टकराएगी तो इसको घिसेगी, यानी कि पत्थर पे कुछ सैंड पेपर लेके घिसने जैसा हो रहा होगा, तो उसको कहते हैं एब्रेजन। हवा चली, ये जो मिट्टी साथ में उड़ी, ये मिट्टी उड़ा तो इस पत्थर से टकराया, इसको घिसा, ठीक वैसे ही जैसे सैंड पेपर लेके मैं पत्थर पे घिसूं तो कुछ वैसा ही एक्शन यहाँ पे हो रहा है, तो इसी को कहते हैं एब्रेजन, इसी को कहते हैं एब्रेजन। तीसरा होता है एट्रीशन। नदी के केस में देखा था हमने एट्रीशन, क्या था एट्रीशन? दो पत्थर आपस में टकराते थे, यही था ना एट्रीशन। याद आ रहा है एट्रीशन क्या था या भूल गए? एट्रीशन होता था, देखिए कैसे नदी के केस में हमने देखा था, दो पत्थर आपस में टकराएं, टकरा के छोटे छोटे हो जाएं, तो इसको कहते थे एट्रीशन। अब देखिए, तो यहां तक बताइए क्या डाउट है? डिफ्लेशन, एब्रेजन, एट्रीशन, क्या समझ नहीं आया, क्या समझ आया? नहीं आया तो प्लीज पूछिए, कुछ भी समझ ना आए तो कुछ भी पूछिए, लेकिन पूछिए। <clears throat> मुझसे जो होगा मैं वो करूंगा, आपके सवालों का जवाब दूंगा। वाह मुमताज, गुड, ठीक है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, तो आगे बढ़ते हैं, landforms देखते हैं, इससे जुड़े हुए landforms देखते हैं। तो पहला लैंडफॉर्म हमने यहाँ पे देखा था, डिफ्लेशन की जब बात हुई थी तो हमने जिक्र किया था डिफ्लेशन हॉलोज का। डिफ्लेशन की बात करते टाइम हमने जिक्र किया था डिफ्लेशन हॉलोज का। तो आइए देखते हैं क्या है डिफ्लेशन हॉलो। तो सबसे पहले तो देखिए कुछ इस प्रकार से, कुछ इस प्रकार से देखिए, ये देखिए कुछ इस प्रकार का डेजर्ट देखने मिलता है। ये जो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, इसको क्या कहते हैं? डेजर्ट पेवमेंट। क्या है ये? Desert pavement.
अनामिका गुड इवनिंग सर, आज लेट हो गया, कोई बात नहीं, रिकॉर्डेड देख लीजिएगा। तो आपके लिए जस्ट अभी हमने एरिड इरोजन स्टार्ट किया है, जस्ट अभी एरिड इरोजन स्टार्ट किया है और हमने देखा एरिड यानी सूखा, राजस्थान, जैसलमेर, सहारा डेजर्ट, तो डेजर्ट इलाकों में कैसे इरोजन होता है, तो उसको कहते हैं एरिड इरोजन। तो जैसा नदी में हमने देखा था इरोड करने का प्रोसेस क्या है, तो वैसे ही जब हवा चलती है तो इरोड करने का तीन मेजर प्रोसेस आपको देखने मिलता है। एक होता है डिफ्लेशन, दूसरा होता है एब्रेजन, तीसरा होता है एट्रीशन। डिफ्लेशन क्या हुआ? ये जो आप यहाँ पर देख रहे हैं, हवा चली, लूज मिट्टी को उठा के ले गई, देखिए कैसे उड़ा रही है, तो इसको कहते हैं डिफ्लेशन। एब्रेजन हुआ जब यही मिट्टी जब उड़ के जाए और बड़े से पत्थर से टकराए तो इसको घिस दे, इसको घिस दे और छोटा कर दे, तो इसको क्या कहेंगे? एब्रेजन। एट्रीशन हुआ जब बड़े बड़े पत्थर आपस में टकराएं और छोटे छोटे बन जाएं, तो ये जब आपस में टकराएं और छोटे छोटे हो जाएं तो उसे कहते हैं एट्रीशन। तो अब देखिए डेजर्ट पेवमेंट कैसे बनता है। तो देखिए जब यहाँ पे हवा उड़ी, जब हवा उड़ी, जब हवा चली तो ये छोटे छोटे मिट्टी के जो कण थे वो तो उड़ गए, फाइन सेडिमेंट्स जिनको हम कहते हैं वो तो उड़ गए। क्या छोड़ जाएंगे? यही सारे पेबल्स जो नहीं उड़ सकते, बाकी जितना भी फाइन सेडिमेंट था वो सब उड़ जाएगा, खाली ये पत्थर छोटे छोटे छोड़ जाएगा। तो ये जो लैंडफॉर्म बना इसी को कहते हैं डेजर्ट पेवमेंट। पेवमेंट का क्या मतलब होता है? पेवमेंट का मतलब होता है फुटपाथ। फुटपाथ जिसको कहते हैं ना, कुछ वैसा ही। तो डेजर्ट में चलने वाला जो रीजन है कुछ वैसा ही पत्थर बन जाता है। तो पथरीला कंकड़ से बना हुआ डेजर्ट पेवमेंट आपको देखने मिलता है। क्यों? क्योंकि फाइन मिट्टी तो उड़ गई, क्या छूटा? बड़ा बड़ा पत्थर जो हवा नहीं उड़ा सकती थी वही छूट जाएगी। तो ऐसे डेजर्ट को ही कहते हैं स्टोनी डेजर्ट। तो ये स्टोनी डेजर्ट है, खाली स्टोन्स हैं यहाँ पे। तो स्टोनी डेजर्ट काफ़ी कॉमन है, मुआवे जाएंगे तो आपको बहुत स्टोनी डेजर्ट्स देखने मिलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट लैंडफॉर्म देखेंगे वेंटीफैक्ट। ये जो आप यहाँ पे देख रहे हैं this is ventifact, this is ventifact. क्या होता है वेंटीफैक्ट में? पत्थर रखा है, इस पत्थर पे जब हवा चल रही है तो सैंड पेपर की तरह घिस रही है, इसको घिसेगी तो अलग अलग शेप देगी।
तो देखिए जब हवा यहाँ से चली तो ये वाला सरफेस चमकाया, जब यहाँ से चली तो ये वाला सरफेस चमकाया, फिर यहाँ पे ये वाला सरफेस चमकाया, यहाँ पे ये वाला सरफेस चमकाया। तो ये जो लैंडफॉर्म है, ये जो पत्थर है, इसको क्या कहते हैं? वेंटीफैक्ट। कैसे बनता है? जब हवा चल रही है तो साथ में पत-, मिट्टी के कण उड़ रहे हैं और ये मिट्टी के कण ओवर टाइम इसको क्या करेंगे? घिस घिस के, घिस घिस के चमका के ऐसा शेप बना देंगे। तो इसी को कहते हैं ventifact. Stones that have become polished and faceted, यानी फेस हो गया है। देखिए एक फेस, दो फेस, तीन फेस, यहाँ पे चार फेस, तो अलग अलग फेस आपको दिख रहा है जहाँ पे सैंड पेपर लेके चमकाया गया है इसको ऐसे। तो that have become polished and faceted due to abrasion. Abrasion क्या था? ये है एब्रेजन। तो एब्रेजन की वजह से जो लैंडफॉर्म बने, जो पत्थर बने, उसको कहते हैं वेंटीफैक्ट। <laughs> लेट आने वालों को ऑनलाइन पनिशमेंट दीजिए। <coughs> ठीक है, next is desert varnish. Desert varnish क्या है? ऑनलाइन का यही तो फ़ायदा है। लेट देखिए इंसान है, काम है, सब कोई कुछ ना कुछ करते हैं, तो कभी ना कभी तो लेट होना ही है। तो लेट हो गया तो कोई बात नहीं, आप जाइए रिकॉर्डेड लेक्चर देखिए, लेकिन पढ़ाई पूरी होनी चाहिए, पढ़ाई के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं चाहिए। यही पर्पस है ऑनलाइन का। लेट है तो लेट है, लेकिन पढ़िए, पढ़ना ज़रूरी है। रात को पढ़िए, जब टाइम मिले तब पढ़िए, काम में हैं, बिजी हैं तो आके पढ़िए, लेकिन पढ़िए, ठीक है। चलिए डिजर्ट वार्निश। अब देखिए क्या होता है। जब हवा में इस प्रकार से विंड उड़ रही है तो क्या हो रहा है? क्ले के पार्टिकल्स है, मिट्टी है, हवा में उड़ रही है, तो ये जो क्ले साइज्ड पार्टिकल्स हैं हवा में सस्पेंशन की तरह उड़ रहे हैं। सस्पेंशन क्या होता है? बिल्कुल छोटे छोटे पार्टिकल्स जो इतने छोटे हैं ना तो गिरे और ना ही पानी हवा में घुल जाए। वो क्या है? हवा में आराम से आराम से तैर रहे हैं, बिल्कुल छोटे छोटे मिट्टी के कण हैं, तो उनको कहते हैं हम सस्पेंशन। तो क्या हो रहा है इसमें? बहुत छोटे पार्टिकल्स जो हैं वो हवा में सस्पेंशन की तरह उड़ रहे हैं। तो जब ये हवा में सस्पेंशन की तरह उड़ रहे हैं तो जो कुछ कुछ जगहों पर क्या होता है, हाई टेम्परेचर, क्योंकि डेजर्ट है, टेम्परेचर तो हाई है, तो इस वजह से इस वजह से वो कुछ कुछ पत्थरों से क्ले जब चिपकती है इस तरीके से तो उनसे हाई टेम्परेचर में रिएक्ट कर जाती है, और जब रिएक्ट कर जाती है तो काले रंग का एक कोटिंग बनाती है। ये देखिए ब्लैक कलर का कैसा कोटिंग बनाई है इस पत्थर पे। तो ये जो कोटिंग हुआ ब्लैक कलर का, इसी को कहते हैं डेजर्ट वार्निश। वार्निश यानी पॉलिश। तो डेजर्ट पे पत्थरों में जो वार्निश देखने मिलता है ब्लैक कलर का, क्यों है ये? ये आयरन की कोटिंग है, iron manganese oxide, iron oxide की कोटिंग है। किस पर देखने मिलती है? इन्हीं पत्थरों पर, डेजर्ट वाले रीजन्स में। तो इसी को कहते हैं डेजर्ट वार्निश। तो पुराने टाइम में, पुराना टाइम यानी आदि मानव जो थे वो इसमें काफ़ी ज़्यादा रॉक आर्ट बनाते थे। कौन सा रॉक आर्ट? तो जिसे हम कहते हैं पेट्रोग्लिफ। क्या होता है पेट्रोग्लिफ? पेट्रोग्लिफ यानी क्या हुआ, मान लीजिए ये एक दीवार है और इस दीवार पे मैं क्या करता हूँ, ऐसे शार्प सा पत्थर लेता हूँ और उससे इस पर घिस दूँ। अगर मेरे पास नाखून है और मैं दीवार पे ऐसे घिस के कुछ डिज़ाइन बना दूँ तो उसे क्या कहेंगे? पेट्रोग्लिफ। तो पुराने टाइम में आदि मानव भी क्या करते थे, कुछ ऐसे ही पत्थर लेते थे शार्प वाला और उससे दीवार पे अलग-अलग घिस घिस के ड्राइंग बनाते थे। तो इस तरीके से काफ़ी ज़्यादा ये ब्लैक, ब्लैक जो कोटिंग है ये वो कैनवास का काम करती थी, जिस पर आदि मानव शार्प सा पत्थर लेके घिस के अलग-अलग शेप बना के डिज़ाइन बना दिया करते थे। समझ आया क्या है डेजर्ट वार्निश? तो ये बहुत कॉमन है। पेट्रोग्लिफ की बात हो रही है तो गूगल कीजिएगा भीमबेटका, भीमबेटका, भीमबेटका केव्स हैं, वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा आपको पेट्रोग्लिफ देखने मिलेगा। ठीक है, तो कोई डाउट यहाँ पे तीनों में? Desert pavement, ventifact, desert varnish क्या है? ठीक है, तो आई होप कोई डाउट ही नहीं होता है, ऐसा कैसा पढ़ा रहा हूँ मैं। <laughs> ठीक है, अब देखिए, अब देखिए, बहुत बढ़िया, क्लियर है। चलिए ठीक है, नेक्स्ट देखिए ट्रांसपोर्टेशन बाय विंड। जब हवा चल रही है तो साथ में सेडिमेंट्स को लेके ट्रांसपोर्ट कर रही है। तो जब ट्रांसपोर्ट करेगी तो तीन तरीके से हवा मिट्टी के कण को ट्रांसपोर्ट करती है। <clears throat> तो आइए इनको देखते हैं। <clears throat> गले में खराश है, विक्स की गोली लो, खिचखिच दूर करो। विक्स तो नहीं, आयुर्वेदिक जड़ी बूटी है मेरे पास। तो ये देखिए अब क्या हो रहा है। तो विंड्स अगर हम देखें तो small particles such as silt and clay को कई किलोमीटर दूर ट्रांसपोर्ट करा देती है। कई बार तो कॉन्टिनेंट का कॉन्टिनेंट पार करवा देती है। अगर आपने बहुत फेमस सुना होगा तो सहारा से हवा इस प्रकार से यहाँ से चलती है, यहाँ से सहारा से चलती है और मेडिटरेनियन पार करके यूरोप में सहारा की लाल मिट्टी पहुँच जाती है इस प्रकार से। तो कई दूर, कई किलोमीटर दूर तक जाती है हवा। जब हवा चलती है तो कई दूर तक वो साथ में इन मिट्टी के टुकड़ों को, सिल्ट और क्ले को लेकर ये जाती है। अब देखिए तो जो पार्टिकल्स उड़ गए वो कई दिनों तक हवा में सस्पेंशन की तरह तैर रहे होते हैं, कई दिनों तक सस्पेंशन की तरह तैरते हैं। तो अगर आप देखें तो इस प्रकार से विंड जब चलती है तो <clears throat> जो सॉफ्ट, जो लूज है उनको इजीली, जो लूज मिट्टी है उनको इजीली क्या करेगी, पिक करके उड़ा लेगी और हवा में कई दिनों तक रखती है सस्पेंशन की तरह और हाफ वे अक्रॉस कॉन्टिनेंट लेके चली जाती है। ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप देखें तो विंड जब जा रही है तो तीन प्रकार से उड़ा रही है सेडिमेंट्स को। अब देखिए नंबर वन है सस्पेंशन। सस्पेंशन क्या हुआ? वो पार्टिकल जो कि बहुत छोटा है, सिल्ट एंड क्ले का वो पार्टिकल जो बहुत छोटा है वो हवा में क्या करता है, फ्लोट करता रहता है। तो जब ये फ्लोट करता है तो ये कई किलोमीटर दूर तक चला जाता है। तो सस्पेंशन क्या है, इतना छोटा पार्टिकल है कि हवा में फ्लोट करता है, गिरता भी नहीं है और हवा में फ्लोट करता हुआ उड़ता है। तो ये जो सेडिमेंट है जो हवा में यहाँ जो उड़ रहा है ये सब क्या है, सस्पेंशन है। ये सब क्या है, सस्पेंशन है। कुछ दिख नहीं रहा, पूरा ग्रीन हो गया है, तो देखिए आराम से।
अब बताइए ये क्या है? ये देखिए जो सेडिमेंट्स हवा में उड़ रहे हैं ये क्या है? सस्पेंशन है। ये सब क्या है? सस्पेंशन है। ठीक, नेक्स्ट है साल्टेशन। देखा था हमने, बताइए क्या था साल्टेशन? रिवर के टाइम देखा है, फ्लूवियल इरोजन में देखा है साल्टेशन। जानबूझ के मैंने स्लाइड हटाया हटाया है, जानबूझ के मैंने स्लाइड हटाया है। <laughs> अच्छा, ऑप्शंस देते हैं आपको। एक मोशन है ए में ये रोल कर रहा है, क्या इसको साल्टेशन कहते हैं? या फिर hop and bounce, hop and bounce, hop and bounce, इसको साल्टेशन कहते हैं। ए या बी, साल्टेशन कौन? यहाँ पे क्या है? रोल कर रहा है, रोल कर रहा है, रोल कर रहा है, लुढ़क रहा है, लुढ़क रहा है। यहाँ पे क्या कर रहा है? फुदक रहा है। यहाँ पर लुढ़क रहा है और यहाँ पर फुदक रहा है। क्या बात है, आप लोग तो पढ़ के तैयार हैं। मैं एक्चुअली सरप्राइज्ड हूँ। बहुत बढ़िया, इससे ज़्यादा खुशी मुझे और किसी चीज़ से नहीं मिलती। हॉप एंड बाउंस, बहुत बढ़िया। तो साल्टेशन क्या है? हॉप एंड बाउंस से, ठीक है। तो दिस इज साल्टेशन। तो याद रखिएगा, more than 50% of wind erosion occurs through saltation. Saltation तो अगर कोई पत्थर ऐसे रखा हुआ है तो जो मिट्टी के कण हैं इस प्रकार से फुदकते फुदकते जाते हैं और जाके बेस को काटते हैं, काटते हैं, या फिर ऊपर वाले पार्ट को यहाँ पे जो बीच में इसको काटते हैं। चिन्मय रॉय, क्या बात यार, ये मुझे समझ नहीं आया इसका मतलब क्या होता है, ये वाला इमोजी क्या होता है, बहुत लोग बनाते हैं, इसका मतलब क्या होता है? ये ये क्या है, चकदे फट्टे टाइप है क्या कुछ ये ऐसा, मुझे समझ नहीं आता। आजकल हमारे टाइम में ना, जब हम इमोजीज यूज़ किया करते थे मेजरली, तो हमारे टाइम में वो ब्लैक एंड वाइट वाले फ़ोन थे <laughs> तो ये वाले इमोजीज कम थे जिसमें शक्ल बन के आती थी, ठीक है। तो उसके बाद इमोजीज जब यूज़ किए तो व्हाट्सएप वाले ही आए, लेकिन ये वाले इमोजीज तो बहुत कम देखे मैंने।
डैब, डैब मतलब डैब गूगल करना होगा, ये तो जनरेशन गैप हो गया। हम्म, ठीक है, ठीक है, <clears throat> ठीक है, ओके ओके ओके। चलिए तो आगे देखते हैं। सस्पेंशन आपको मालूम है हवा में फ्लोट कर रहा है। साल्टेशन क्या हुआ? कुछ इस प्रकार से hop and bounce, hop and bounce, hop and bounce. तीसरा क्या है? क्रीपिंग, यानी कि ज़मीन में लुढ़के, जब वो लुढ़कता है तो उसको क्या कहेंगे? क्रीपिंग कहेंगे। जो बड़ा वाला पत्थर है इस प्रकार से, ये देखिए कैसे लुढ़क रहा है, तो बड़ा वाला पत्थर तो उड़ नहीं सकता, तो क्या होगा? लुढ़कता लुढ़कता जाएगा। हिप हॉप स्टाइल है, ओके ओके ओके, कुछ हिप हॉप स्टाइल है, अभी जाके मैं देखने वाला हूँ। <laughs> जैसे ही क्लास ख़त्म होगी ना सबसे पहले मैं वही देखूंगा आज डैब है क्या। ठीक है, ओके ओके, ठीक है। तो सस्पेंशन हो गया, सॉल्टेशन हो गया, क्रीपिंग हो गई, तो ये तीन चीज़ें हैं। तो हवा भी ऐसे ही लैंडफॉर्म बनाती है, यही तरीके से ट्रांसपोर्ट कराती है सेडिमेंट्स को। चलिए अब देखिए, अब देखिए पहला लैंडफॉर्म जो हम देखेंगे वो है मशरूम रॉक्स। मशरूम रॉक्स, ये जो लैंडफॉर्म आप देख रहे हैं, this is a mushroom rock. तो कैसे बनता है ये? तो एसेंशियली इस प्रकार से हमारा लैंडफॉर्म था, इस प्रकार से एक पत्थर का टुकड़ा था, पहाड़ था। अब इस पे देखिए क्या हुआ, अब इस पर देखिए क्या हुआ। <clears throat> तो कुछ सवाल आने वाले हैं आप लोगों से, वो सवाल के जवाब आप लोगों को ही देने हैं, तो पता भी चल जाएगा। ठीक है, तो मुझे बताइए नंबर वन, सैंड वॉल्यूम सबसे ज़्यादा कहाँ होगा? ए में, बी में या सी में? सबसे ज़्यादा सैंड कहाँ उड़ रहा होगा?
इस लेवल पे, इस लेवल पे या इस लेवल पे। ए बी सी क्या है? ये हाइट है, ये हाइट है, इस पत्थर की हाइट है, ठीक है। इस ज़मीन पे ये पूरा का पूरा जोन ए है, ये पूरा का पूरा जोन बी है, ये पूरा का पूरा जोन सी है। तो मुझे बताइए सबसे ज़्यादा सैंड कहाँ होगा, ए में, बी में या सी में? बी में। क्यों? क्योंकि आपको ये डायग्राम दिख रहा है। नहीं नहीं, ऐसा थोड़ी है। सबसे ज़्यादा मिट्टी कहाँ उड़ेगी? हाँ स्वाति, ए में। बहुत बढ़िया। तो सैंड वॉल्यूम हाईएस्ट है ए में। विंड वेलोसिटी और सैंड वॉल्यूम यहाँ पे बी पे क्या होगा? मीडियम। और यहाँ पे हाइट इतनी ज़्यादा हो गई कि पत्थर वगैरह हवा में सैंड वगैरह उड़ ही नहीं रही, तो यहाँ पे क्या है? लोएस्ट। विंड वेलोसिटी हाईएस्ट कहाँ है? ए में, बी में या सी में? विंड वेलोसिटी सबसे तेज हवा कहाँ चल रही है? सबसे तेज हवा ए में, बी में या सी में? क्यों भाई बी में क्यों? अगर आप बिल्डिंग में जाएं कभी, ऊंची बिल्डिंग बॉम्बे या कहीं भी जाइए, <clears throat> सातवां माला, आठवां माला, नौवां माला, बॉम्बे जाए तो बीसवां माला, पच्चीसवां माला, सबसे ज़्यादा हवा कहाँ चलती है? जितना आप फ्लोर से ऊपर जाते हैं, अब तो क्लाइमेटोलॉजी भी थोड़ी पढ़ ली है, फ्रिक्शनल फोर्स सबसे कम होगा जैसे जैसे हाइट पर जाएंगे। ज़मीन पर रहेंगे तो क्या होगा? फ्रिक्शनल फोर्स सबसे ज़्यादा हो रहा होगा। तो जैसे जैसे आप ज़मीन से ऊपर जाएंगे, सब कुछ बोल दिया किसी ने, सी नहीं बोला, विंड वेलोसिटी सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा ऊंचे हाइट पे होगी क्योंकि फ्रिक्शन सबसे कम होगा। लॉजिकल सेंस है ना। अरे A B A B C सब कुछ बोल दिया, क्यों हवा ज़मीन के नीचे सबसे ज़्यादा चलेगी? सौ फीट की हाइट पे सबसे तेज़ी से चलेगी ना। हाँ, तो कभी जाइए बिल्डिंग में, देखिए दसवें माले पे क्या हवा चलती है। <clears throat> बॉम्बे में जाएंगे तो घर लेना है तो ऊंचे वाले माले के लिए आपको फ्लोर पे घर लेने के लिए फ्लोर राइज देना पड़ता है, एक्स्ट्रा कॉस्ट है घर खरीदने का। ऊंचा जाना है ऊपर के फ्लोर पे तो फ्लोर राइज देना पड़ रहा है। क्यों? ताज़ी हवा आती है, पोल्यूशन नहीं है, धुआं नहीं आता है ना।
सी है गलती से, ओके। तो विंड वेलोसिटी हाईएस्ट कहाँ है? सी पे। जमीन के पास क्या है? लोएस्ट, सबसे ज्यादा फ्रिक्शन। यहाँ पे क्या है? मीडियम। तो अब अगर देखें, अब अगर देखें तो हमें तो कराना है एब्रेजन, यानी कि क्या होना है, पत्थर के कण आए और आके सैंड पेपर की तरह हमारे पत्थर को घिस दें, यही करना है एब्रेजन। तो सबसे ज़्यादा एब्रेजन ए में सैंड तो है, लेकिन सैंड के पास वेलोसिटी नहीं है, तो बेचारी घिस ही नहीं पाएगी पत्थर को, क्या घिसेगी इसे। ऊपर में हवा तो तेज है बट सैंड ही नहीं है, क्या घिस पाएगी इस बेचारे को। लेकिन बीच में क्या है, ठीक अमाउंट में सैंड भी है, ठीक ठाक वेलोसिटी भी है, तो अच्छा खासा इसको यहाँ पर घिस पाएगी। तो क्या स्ट्रक्चर बनेगा, कुछ ऐसा ही स्ट्रक्चर बन जाएगा। तो ऐसे रॉक को क्या कहते हैं, मशरूम रॉक, या फिर दूसरा नाम क्या है इसका, रॉक पेडेस्टल। कैसे बनता है, एब्रेजन से बनता है। समझ आया, याद रहेगा कैसे बना मशरूम रॉक? <clears throat> क्लैरिटी रहेगी हमेशा हमेशा, या कोई कंफ्यूजन? आगे बढ़ें, ठीक है। इतनी शांति हो गई है, लग रहा है ऊपर से तो नहीं निकल गया ना, आपने खुद ही आंसर दिया है सब कुछ, आपने ये भी आंसर दिया है, ये भी आंसर दिया है, मैं तो बस तथ्यों को जोड़ के आपको बता रहा हूं, आप ही ने कहा है। ठीक है, तो दिस इज मशरूम रॉक। अब देखेंगे कुछ लैंडफॉर्म। जोइगन, जोइगन जर्मन है, जोइगन बोलते हैं, जोइगन देखेंगे और दूसरा देखेंगे हम यार्डांग। जोइगन और यार्डांग, तो दोनों के दोनों दिखने में लगभग एक जैसे हैं। क्या लैंडस्केप है? रिज एंड फरो लैंडस्केप। क्या मतलब होता है रिज एंड फरो लैंडस्केप का? रिज यानी दीवार जैसा, फरो यानी गड्ढा जैसा, तो दीवार और उसका गड्ढा, तो ऐसे लैंडस्केप को क्या कहते हैं? Ridge and furrow landscape.
यहां भी देखिए रिज और ये क्या है, furrow, ridge furrow furrow, ridge furrow furrow, ridge furrow furrow, ridge furrow and ridge. Ridge furrow landscape समझ आ चुका है क्या है। तो दोनों के दोनों रिज एंड फरो लैंडस्केप हैं, कोई अंतर नहीं है। तो अलग अलग नाम क्यों रख दिया, वो भी इतना गंदा गंदा, एक ही नाम रखते, एक गंदा नाम याद रख लेते, तो कुछ तो कारण होगा। तो क्या अंतर है? अंतर है दोनों के दोनों alternate hard and soft rock हैं। दोनों के दोनों अगर हम देखें तो alternate layer of hard and soft rock है, दोनों के दोनों, दोनों के दोनों both are ridge and furrow landscape, both are alternate hard and soft rocks. अंतर किसमें है? अंतर है इसमें हार्ड और सॉफ्ट रॉक अगर हम देखें तो वर्टिकली प्लेस्ड हैं हार्ड रॉक, फिर यहां पे हार्ड रॉक और इनके बीच में सॉफ्ट रॉक, फिर यहां पर सॉफ्ट रॉक और फिर यहां पे जाके हार्ड रॉक। यहां पे देखें तो यहां भी हार्ड रॉक और सॉफ्ट रॉक है, हार्ड रॉक फिर सॉफ्ट रॉक फिर हार्ड रॉक। अंतर किसमें है? जुइगुन में हार्ड रॉक सॉफ्ट रॉक कैसे हैं? हॉरिजॉन्टली प्लेस्ड हैं। यारडांग में वर्टिकली प्लेस्ड हैं हार्ड रॉक सॉफ्ट रॉक। समझे? तो याद रखिएगा यारडांग यानी वाई, तो वाई में ये क्या है, डंडा वर्टिकल है, तो इसलिए इसमें हार्ड रॉक सॉफ्ट रॉक कैसे हैं, वर्टिकली प्लेस्ड हैं। जोइगुन में क्या है, ये जेड, तो ये भी हॉरिजॉन्टल है, ये भी हॉरिजॉन्टल है, तो जोइगुन में, जोइगुन में हार्ड रॉक सॉफ्ट रॉक कैसे हैं, हॉरिजॉन्टल है। याद रहेगा, ट्रिक के बाद याद रहेगा कौन सा हॉरिजॉन्टल कौन सा वर्टिकल। ठीक है, तो यहां पे देखें अगर, तो यारडांग देखें अगर आप, तो यहां पे जो वैली जो बनता है ना फरो, बहुत गहरा बनेगा, स्टीप बनेगा, स्टीप। यहां पे गहरा नहीं बनेगा, क्यों? क्योंकि यहां पे होता यूं है कि कुछ इस प्रकार से हमारा रॉक था, आपको अगर मैं दिखाऊं, जोइगुन की बात हो रही है, इस प्रकार से हार्ड रॉक था और यहाँ पर आप देखें तो ऐसे सॉफ्ट रॉक था, फिर ऐसे हार्ड रॉक था, तो कुछ इस प्रकार से था। ठीक है, अब क्या हुआ, कहीं कहीं पर बारिश ओस की बूंदें गिरी, तो बूंदों से धीरे धीरे सालों में इससे क्या हुई, टेम्परेचर चेंजेस हुए, तो वेदरिंग होनी शुरू हुई। तो ये इस प्रकार से धीरे धीरे इन जगहों से खुलना स्टार्ट हो गया, यानी स्टार्टिंग में क्रैक्स बनने शुरू हो गए। एक बार क्रैक बन गया, एक बार क्रैक बन गया तो धीरे धीरे उसी क्रैक पे डीपनिंग शुरू हो जाएगी। तो हार्ड रॉक धीरे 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 कई सालों में ये हार्ड रॉक निकल गया। क्या छूटा? Soft rock. तो सॉफ्ट रॉक एक बार खुल गया तो इजीली कटता गया, कटता गया, कटता गया। कब तक कटेगा? जब तक वापस से एक हार्ड रॉक ना आ जाए। तो अब छिलना, अब कटना क्या हो गया, ये रुक गया। तो अब ये फर्दर डीपन नहीं होगा। अब वापस से इस हार्ड रॉक को डीपनिंग में बहुत टाइम लगेगा, तो इस वजह से आप देखें तो ये ज़्यादा डीप नहीं होता। ये वाला क्या होगा, बहुत ज़्यादा डीप होगा, क्योंकि तो पूरा का पूरा सॉफ्ट रॉक है ना, हवा चलती जाएगी ऐसे, इसको काटती जाएगी और धीरे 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 गड्ढा होता जाएगा। यहाँ पे तो वापस कुछ टाइम बाद सॉफ्ट रॉक खुल गया, बहुत अच्छी बात है, लेकिन फिर हार्ड रॉक आ गया। अब फिर रुको, सालों का इंतजार करो, तो कुछ ऐसा होगा। ठीक है, तो समझ आया? अब चाय खत्म हो गई। <laughs> याद रहेगा? ठीक है, तो अगले पे मूव करते हैं, mesas and buttes. Mesas and buttes पर ये देखिए, ये है मेसा और ये पतला सा है ब्यूट, ये पतला सा है ब्यूट। आज कितना करेंगे? आज हम करेंगे एओलियन लैंडफॉर्म तक करेंगे बस, इसके आगे नहीं करेंगे, तो थोड़ा सा है, साढ़े आठ पौने नौ तक ख़त्म कर देंगे। ठीक है, तो देखिए मेसाज एंड ब्यूट्स, तो ये क्या है?
तो अगर आप देखें तो फ्लैट टेबल लाइक लैंडमास है, फ्लैट टेबल टॉप जैसा लैंडमास जिसमें ऑल्टरनेट क्या हो, हार्ड रॉक सॉफ्ट रॉक। तो बेसिकली हार्ड रॉक की कैपिंग हो, table like landmass with very horizontal top layer. छोड़िए इसको, इसमें क्या इंपॉर्टेंट है, हार्ड कैप होना चाहिए, एक कैपिंग होनी चाहिए हार्ड रॉक की जो फर्दर वेदरिंग इरोजन बचा रही हो होने से। अगर ये निकाल दिया तो फट से साफ कर देंगे, लेकिन ये हार्ड रॉक क्या कर रही है, होने नहीं दे रही है। तो इसी को कहते हैं मेसा। जब ये छोटा साइज का हो तो इसको क्या कह देंगे, ब्यूट। वही मेसा धीरे धीरे सालों में इरोड होके क्या होता जाएगा, ब्यूट बन जाएगा। लेकिन स्टार्टिंग में क्या रहेगा, मेसा इतना बड़ा सा रहेगा, सालों बाद जाओगे तो बस ऐसा छोटा सा ब्यूट छूटेगा। तो मेसाज एंड ब्यूट्स, ठीक है। नेक्स्ट है इंसलबर्ग। इंसलबर्ग जो आइसोलेटेड रेसिडुअल हिल है, ये देखिए ये क्या है, this is inselberg, isolated hill, छूट गया, इसको कहते हैं इंसलबर्ग। अचानक से देखोगे जमीन से सब कुछ प्लेन है, सब कुछ इरोड हो चुका है, लेकिन एक हार्ड रॉक था जिसको कोई नहीं तोड़ पाया, तो आज के टाइम में वो कड़क पत्थर रखा हुआ है, उसी को कहते हैं इंसलबर्ग। अचानक से जमीन से उठती है इस प्रकार से और आपको देखने मिलेगी। यूजुअली ग्रेनाइट और नीस का बना होता है, क्यों? क्योंकि ये लोग हार्ड रॉक्स हैं, इजीली इरोड नहीं होते। ये देखिए ये क्या है, ये बड़ा सा इंसलबर्ग है, कहाँ का है? ऑस्ट्रेलिया का, बहुत फेमस है आयर्स रॉक, वंडर है, नेचुरल मतलब वो है वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। उलुलू कुछ नाम से भी इसको जाना जाता है। जो ऑस्ट्रेलिया के नेटिव लोग थे उनके लिए ये पूजा की प्लेस है, बहुत रिचुअल रिलीजियस प्लेस है, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये भी क्या ग्रेनाइट का बना हुआ है। तो दिस इज आयर्स रॉक। क्या है ये? इंसलबर्ग है। अलग अलग ज्योग्राफर ने इंसलबर्ग का ही अलग अलग नाम भी रखा है, तो अलग अलग नाम है। डेविस इसे क्या बुलाया करते थे? ज्योग्राफी ऑप्शनल वाले सुने, बाकी थोड़े देर बस मज़े लेके सुने। मोनाडनॉक कौन कहते थे? डेविस। पेंक क्या कहते थे? वॉल्टर पेंक, डब्ल्यू सी पेंक कहते थे इंसलबर्ग। डेविस कहते थे इसी को मोनाडनॉक। फिर अगर हम देखें एलसी किंग, एलसी किंग इसे बुलाया करते थे तो कैसल कॉपीज।
सेम चीज है इंसलबर्ग, ठीक है। अगला है डिफ्लेशन हॉलो। अगला है डिफ्लेशन हॉलो। हवा चली, सॉफ्ट सॉफ्ट मिट्टी जो था उसको उड़ा के ले गई, ले गई। धीरे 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 क्या होगा, मिट्टी उड़ती जाएगी, गड्ढा बनता जाएगा। जहाँ पे सॉफ्ट मिट्टी जमा थी वो सब उड़ उड़ के जाएगी जाएगी जाएगी, धीरे धीरे एक गड्ढा बनता जाएगा, बनता जाएगा, बनता जाएगा। तो इस प्रकार से जो डिप्रेशन बन रहा है, सालों बाद क्या होगा, बहुत सारी मिट्टी उड़ गई तो गड्ढा बिल्कुल नीचा हो गया और ground water, ground water, ground water क्या हो जाएगा, ग्राउंड वाटर एक्सपोज हो जाएगा। जब ग्राउंड वाटर एक्सपोज हो जाएगा, क्योंकि ग्राउंड लेवल जो वाटर लेवल था वहां तक धीरे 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 हवा उड़ती गई, उड़ती गई, उड़ती गई। जब वहां तक उड़ जाएगी तो क्या हो जाएगा, बस पानी ऐसा छूट जाएगा। तो इसको कहते हैं क्या बन जाएगा, ये ओएसिस बन जाएगा, ओएसिस बन जाएगा। तो इसी को कहते हैं ओएसिस। ओएसिस क्या है, डिफ्लेशन हॉलो है। As the water table is reached, deflation करता गया, करता गया, करता गया, तो ओवर टाइम आपको ओएसिस देखने मिल सकता है। Sir, I am not able to find your videos on climatology on Unacademy. Kunal, आप ऐसा कीजिए, आप मेरा ग्रुप ज्वाइन कीजिए टेलीग्राम का, वहाँ पे शेयर्ड है, वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा। तो जो ग्रुप है उसका मैं आपको आईडी दे देता हूँ। टेलीग्राम पर हैं आप, t dot me slash Kinjal's geography, तो आप वहाँ पर ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर शेयर्ड है लिंक, वही लिंक शेयर्ड होगा लास्ट, तो वहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो ये ज्वाइन कर लीजिए एंड <clears throat> वर्स्ट केस में मुझे यहाँ पे मैसेज कर दीजिएगा, मैं आपको लिंक फॉरवर्ड कर दूंगा, ठीक है, ओके। चलिए तो नेक्स्ट देखें अगर हम, तो यहाँ तक समझ आया क्या है इंसलबर्ग, क्या है डिफ्लेशन हॉलो।
क्लाइमेटोलॉजी का लेक्चर बहुत अच्छा है, देखिएगा ज़रूर, फर्स्ट पार्ट सेकंड पार्ट दोनों देखिएगा, काफ़ी कंसेप्ट खुलेंगे। तो मैं इसलिए चाह रहा हूँ आप लोग आज देख लें, क्योंकि कल से हम काफ़ी एडवांस टॉपिक्स शुरू कर रहे हैं। होपफुली कल शायद जेट स्ट्रीम भी करें, तो बहुत लोगों को कन्फ्यूजन रहता है, समझ नहीं आता है, तो सारे कंसेप्ट एक साथ क्लियर हो जाएंगे। तो इसलिए अभी से देख के रहेंगे तो कल लाइव पिक कर पाएंगे, वरना क्या होगा, क्लास में समझ नहीं आएगा और फिर मुझे गाली दे देंगे। तो ऐसा मत कीजिएगा, देखिएगा वन टू देखिएगा तो ही कनेक्शन बनेगा, सब कुछ समझ आएगा। हम्म, नहीं मैंने तो नहीं देखा, पता नहीं ज़्यादा। पूजा मतलब शायद ये landforms कह रही है, नहीं देखा आपने डेजर्ट वाले? कोई बात नहीं। जैसे आप जयपुर में रहती हैं, वैसे भी जयपुर कोई ढंग से <clears throat> arid रीजन भी नहीं है, यूँ तो तालाब भी सकता है। हाँ, ओएसिस क्या है? ओएसिस यही है ना, रेगिस्तान के बीच में तालाब है, तो ये वही तालाब है। ये ऐसा तालाब है जो रेगिस्तान के बीचों बीच है, उसी को ओएसिस कहते हैं। नॉर्मल तालाब तो अपना क्या होता है, नदी का पानी या बारिश का पानी ऐसे आके जमता जाता है, तालाब वगैरह बन जाता है। लेकिन यहाँ पे क्या है, बहुत दूर दूर तक, बहुत दूर दूर तक आप देखेंगे कि यहाँ पर आप रेगिस्तान है, सूखा है, लेकिन हवा ने क्या किया है, सब कुछ उड़ा के पानी साफ कर, हवा उड़ा दिया है और ग्राउंड वाटर एक्सपोज कर दिया है। ठीक है। <laughs> चलिए नेक्स्ट टॉपिक हम देखेंगे ड्यून्स। ड्यून्स तो सैंड ड्यून्स क्या है? सैंड ड्यून्स क्या है? तो सैंड ड्यून अगर हम देखें तो क्या है, हिल है। किसका? लूज सैंड का। जो लूज सैंड का हिल होता है उसको कहते हैं सैंड ड्यून्स। तो कैसे बनता है? हवा चलती है और जाके जब हवा को, जब हवा चलती है और जाके विंड उस मिट्टी को, डिपॉजिट्स को, सैंड को जमा करती जाती है, तो उसे कहते हैं सैंड ड्यून्स। अब देखिए कैसे बन रहा है, ये डायग्राम देखिए, ये जिफ देखिए, अभी आपको दिखाऊंगा, बॉटम राइट पे देखिएगा, ये देखिए हवा चल रही है, इसको हवा को आ गई रुकावट, तो रुकावट आई तो यहाँ पर क्या होगा, अब ये हवा यहाँ पर रुकावट आनी शुरू हुई, तो इसके आगे जब तक जाएगी तो इस प्रकार से यहाँ पर धीरे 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 मिट्टी जमा होती जाती है, मिट्टी जमा होती जाती है उस रुकावट के आगे। ठीक है, मिल गया Kunal, thank you so much, अच्छा है, ठीक है। अब देखिए, अब देखिए, <clears throat> अब देखिए सैंड ड्यून्स देखें तो एसेंशियली इस प्रकार से हवा चलती है। तो इसके देखिए अलग-अलग शेप हैं, अलग-अलग शेप हैं, उन शेप के आधार पर इनके अलग-अलग नाम हैं, इनके अलग-अलग नाम हैं। तो अब देखिए पहला जो सैंड ड्यून का नाम है सबसे कॉमन वाला, वो है बारछन, वो है बारछन। तो ये आपकी एनसीईआरटी का डायग्राम है, आपको एनसीईआरटी में मिल जाएगा, ठीक है, एनसीईआरटी में आपको मिल जाएगा। तो नंबर वन है बारछन। बारछन कैसा शेप होता है? तो इस प्रकार का जो शेप में बना हुआ है, ये जो है ये क्या है? बारछन है। यहाँ पे देखिए ये क्या है? बारछन है। तो इसी रेगिस्तान, ये जो सैंड ड्यून है, जब ऐसे शेप में मिट्टी जमा हो तो इस शेप के जो सैंड ड्यून बनेगा उसी को कहते हैं बारछन। तो ये जो है इस बारछन का आप देखोगे तो क्या है? दो हॉर्न है, दो हॉर्न है। तो यहाँ पे और यहाँ पे आप दो हॉर्न देखोगे। तो इस प्रकार का जो शेप में सैंड ड्यून बनता है ये सब क्या है? बारछन है। क्या है ये? बारछन है, ठीक है। तो हवा इस प्रकार से चलती है और यहाँ पर आप देखोगे तो अपने ऐसे ऐसे दो सींग बनाती है, दो एंड पे, ठीक है। तो इसे शेप को कहते हैं बारछन। अब मान लीजिए बारछन बन गया, तो बारछन में जो आपको याद रखना है, उसमें आपको जो याद रखना है कि जो हॉर्न है, जो हॉर्न है ये विंड के अगेंस्ट वाले डायरेक्शन में, ये देखिए यहाँ से हवा चल रही है, बारछन के जो हॉर्न है इससे अपोजिट वाली दिशा में देखने मिल रहे हैं। यहाँ से अलग कलर से दिखाते हैं आपको, यहाँ से हवा चल रही है और जो प्रोट्रूडिंग एंड्स हैं इसके वो अपोजिट दिशा में है, ठीक है। तो इसको कहते हैं बारछन। अब मान लीजिए इसके ये जो सींग हैं इस पर क्या हो गया, वेजिटेशन जमा हो गई, वेजिटेशन जमा हो गई, पेड़ पौधे लग गए। तो अब क्या होगा, अब जब हवा फर्दर ऐसे चलेगी तो क्या होगा, सारे मिट्टी को ले जाके यहां पर जमा करेगी वो। देखिए यहां पर जब बारछन के इन सिंग पर जब हवा मिट जमा हो गई, पेड़ पौधे हो गए, तो ये लोग मिट्टी को क्या करेंगे, रोक के रखेंगे, होल्ड करके रखेंगे। इस प्रकार से जब हवा फर्दर चलेगी तो ये कैसा हो जाएगा, कुछ ऐसा हो जाएगा ना, कुछ ऐसा हो जाएगा, क्योंकि सींग तो वहीं का वहीं रहेगा क्योंकि उसके ऊपर तो पेड़ हो गया, लेकिन ये मिट्टी इतनी पार्ट उड़ के इस तरफ आ जाएगी। तो ये शेप अब क्या हो गया, हवा के अगेंस्ट वाले यानी हवा वाली दिशा में आपको इसके सींग देखने मिलेंगे। तो ऐसे ड्यून्स को कहते हैं parabolic dunes. When vegetation begins growing on the ends of a sand dune, holding, holding them in a place while the rest of the dune moves ahead. यानी बाकी का ड्यून क्या हो गया, उड़ के इधर आ गया, बाकी जो सींग थे उसके ऊपर पेड़ पौधे उग गए, तो वो अपने जगह पे यथास्थिति बनी रह गई। तो अब क्या हो गया, कुछ ऐसा शेप हो गया और हवा की दिशा भी ऐसी हो गई। तो ऐसे ड्यून्स को कहेंगे पैराबोलिक ड्यून्स। नेक्स्ट है सैफ। सैफ, सैफ वाले ड्यून्स। तो सैफ वाले ड्यून्स अगर हम देखें तो ये क्या हो रहा है, एसेंशियली यहां पर इसमें बारछन जैसे ही हैं लेकिन एक डिफरेंस है। बारछन जैसे ही हैं लेकिन एक डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है? बस एक विंग है इसका या फिर एक पॉइंट है, एज इट इज ये टिका हुआ है, बाकी क्या हो गया है, कुछ इस तरीके से बन गया है। तो सैफ का मतलब क्या होता है? हाँ, बॉर्डर मूवी में देखा होगा जरूर, और भी बहुत जगह दिखता है, कोई भी मूवी देख लीजिए रेगिस्तान की शूटिंग होती ही है। तो एसेंशियली बारछन ही दिखता है हर जगह, हर जगह आपको बारछन ही दिखेगा। ठीक है, सैफ का मतलब क्या होता है? सैफ का मतलब है, अगर हम देखें तो जो प्रोफेट मोहम्मद थे उनकी तलवार का नाम था सैफ। ठीक है, तो सैफ का मतलब है तलवार। तो ये शेप देखिए कैसी है, कुछ तलवार के शेप की है, शमशीर जिसे कहते हैं, शमशीर के शेप की है, तो उसी से निकला है सैफ। तो सैफ अली खान बोल देंगे आप, सैफ का मतलब <laughs> नहीं, तो ये है शमशीर वाला सैफ। ठीक है, तो इसमें क्या हुआ, बारछन को ही हुआ यूं कि ये एक डायरेक्शन वाली विंड नहीं मिली, साथ साथ कुछ साथ में विंड क्या की, इस बारछन में साथ साथ विंड ऐसे भी चली, तो इसको क्या किया, ऐसे खींच दिया इस तरफ इस विंड ने, तो अब ऐसा शेप बन गया। तो बारछन क्या बन गई, सैफ बन गई। क्यों? क्योंकि इसको मिल गया बाई डायरेक्शनल विंड रिजीम। अब विंड सिर्फ ऐसे नहीं चल रहा, साथ साथ थोड़ा ऐसे भी चल रहा है, तो इस प्रकार से क्या बन गया, सैफ बन गया।
<clears throat> फिर आता है लॉन्गिट्यूडनल ड्यून। ये जो ड्यून देख रहे हैं लंबाई में कई किलोमीटर, सैकड़ों किलोमीटर लंबा, ये जो है this is longitudinal dune. GC Leong की सुने तो सैफ और लॉन्गिट्यूडनल ड्यून एक ही है। जीसी लियोंग की सुने तो सैफ और लॉन्गिट्यूडनल ड्यून एक ही है, पर एनसीईआरटी में अलग-अलग है तो हमारे लिए भी अलग-अलग है। तो यहाँ देखिए ऐसे हवा चलती है और कुछ इस प्रकार से वो जमा कर रही है मिट्टी को लंबाई में। ये तब बनता है, याद रखिएगा, जब सैंड बहुत ज़्यादा ना हो और विंड कई टाइम तक इसी दिशा में ऐसे चलती रहे, चलती रहे, चलती रहे, तो बनाती है लॉन्गिट्यूडनल ड्यून्स। नेक्स्ट है ट्रांसवर्स ड्यून्स। इसमें क्या हो रहा है, जो सैंड ड्यून है वो विंड के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में अलाइन हो गई है। ये देखिए हवा की डायरेक्शन ये है और ये ऐसे खड़ी हो गई है। तो यूजुअली सी बीचेस में आपको देखने मिलता है, ये समुद्र के किनारे सी बीचेस में आपको देखने मिलता है। अब बताइए यहाँ पे क्या दिक्कत, यहाँ पर क्या डाउट? All clear? आखिरी टॉपिक आज का करें। <clears throat> एनर्जी सबकी डाउन हो गई है। आप तो बस तीन घंटा सुबह मेरे साथ थे, दो घंटा अभी जुड़ रहे हैं, पाँच घंटा मैं तो बीच में भी क्लास लिया हूँ। ठीक है, बहुत बढ़िया। उसके बाद आप भी पढ़े होंगे, वैसे आपको मुझसे डबल मेहनत करना है एनी डे, ठीक है। तो मेहनत करने से मत घबराइएगा, मेहनत जितना ज़्यादा करेंगे उतने ज़्यादा चांसेस हैं, आप उतने ज़्यादा लकी होंगे। तो मेहनत करिए, कुछ भी हो जाए। बहुत बढ़िया। अब देखिए लोएस। लोएस क्या होता है? बेसिकली जब हवा चल रही है तो मिट्टी को लेके उड़ रही है। तो जब मिट्टी लेके उड़ रही है तो कैसा सेडिमेंट होगा ये? बिल्कुल फाइन होगा, क्योंकि हवा में जो मिट्टी उड़ेगी बिल्कुल छोटी छोटी होगी ना, बड़ी मिट्टी के पार्टिकल्स तो नहीं उड़ सकते। तो बिल्कुल फाइन सेडिमेंट्स होते हैं, और ये जब जाके कहीं मिट्टी के साथ ऐसे जम जाएं तो ये फाइन सेडिमेंट्स देखिए ऐसे जमे हुए यहाँ पर मिलेंगे।
ठीक है कुणाल, मैं कर दूंगा उस पर, आप टेलीग्राम पे मांग लीजिए, आपको मिल जाएगा, कोई ना कोई दे ही देगा। जब तक ये लेक्चर मैं ख़त्म करूँगा, डालूंगा, तब तक आपको कोई ना कोई दे भी देगा। तो टेलीग्राम पर एक बार आप मांग लीजिएगा, कोई ना कोई आप एक्टिव रहते हैं उस ग्रुप में, सबको एक दूसरे को हेल्प करते हैं तो दे देंगे, तुरंत मिल जाएगा। ठीक है, अब देखिए लोएस क्या है। <clears throat> लोएस क्या है, ये बहुत फाइन सेडिमेंट्स हैं। ये देखिए कितना फाइन है। तो ये क्यों है? क्योंकि हवा से उड़ के जमा हुआ है। तो हवा से उड़ के जमा हुआ है तो बिल्कुल छोटे छोटे विंड ब्लोन सेडिमेंट्स हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो ये yellow friable and very fertile है, बहुत फर्टाइल सेडिमेंट्स होता है, बिल्कुल फर्टाइल होता है, तो उनको कहते हैं लोएस। लोएस इसी का अलग अलग नाम है, इसी का अलग अलग नाम। हाँ, लोएस देखा है, I know, मुझे मालूम था, मैं कहने जा रहा था। क्या कह रहे हैं जोशी वाले, जब मैं थका तो सियाचिन में अपने सोल्जर्स के बारे में सोचता, it makes me feel better. क्या बात, क्या बात, बहुत बढ़िया मुमताज़, यही अप्रोच चाहिए, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। ठीक है, अब देखिए, अब देखिए तो लोएस का ही अलग अलग नाम है। यूएस में इसको कहते हैं Adobe, Adobe, Adobe Photoshop, Adobe PDF है ना, तो वही एडोबी है। तो लोएस को ही नॉर्थ अमेरिका में कहते हैं एडोबी, यूरोप में इसी लोएस को कहते हैं लिमोन, लिमोन। ठीक है, तो ये अलग अलग नाम है, तो सेम चीज है, है वही चीज, हवा से उड़ के सेडिमेंट कहीं पर जमा हुई है और जम के वो सेडिमेंट ओवर टाइम सदियों में जमते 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 इस प्रकार के सेडिमेंट बना दी है, तो इसी को कहते हैं लोएस। तो लोएस डिपॉजिट्स क्या होते हैं? बहुत फर्टाइल होते हैं, बहुत फर्टाइल होते हैं। लोएस प्लेन्स, चाइना का हवांग हो वैली, हवांग हो वैली कुछ उन्हीं लोएस के डिपॉजिट से दोनों साइड में आपको दिखेगा। हवांग हो रिवर चल रही है, दोनों साइड उसके ऐसे ही लोएस डिपॉजिट्स हैं जो उसके गोबी डेजर्ट और इन सारे रीजन से आया हुआ है। टकला मकान, गोबी, उन सारे रीजन से यही एडोबी और लोएस जमा होके बना है। तो इसलिए क्या कहते हैं, येलो रिवर सुना है, येलो रिवर, तो इन्हीं लोएस के जो सेडिमेंट्स हैं येलो कलर के, उनसे बना है। ठीक है, तो दोस्तों <clears throat> आज का लेक्चर यहीं पर रोकेंगे, बस अब रिवीजन होगा, तो आप में से जिनको जाना है आप जा सकते हैं, रिवीजन होगा। तो अब आप देखिए दोस्तों, रिवाइज कर सकते हैं जल्दी, दस मिनट में पूरा ख़त्म। तो जाते जाते जो जाएंगे उनके लिए बता दूं, unacademy पे जब भी आएंगे तो कौन सा कोड यूज़ करेंगे, KC10। मुझे इस नंबर पे कॉल भी कर सकते हैं आप, जो भी आपके नीड्स होंगे, सब्सक्रिप्शन रिलेटेड क्वेरीज होगी, मैं उसको एड्रेस भी करूंगा। एंड KC10 से आपको कंटिन्यूअस मेंटरिंग मिलती रहेगी जब तक आप ये एग्ज़ाम या कोई और एग्ज़ाम जो आप टारगेट कर रहे हैं वो निकाल ना लें, तब तक मुझसे जो हेल्प चाहिए आपको मिलती रहेगी। तो कल आइए, कल 9:30 AM climatology 3 होने वाला है। कह सकते हैं क्लाइमेटोलॉजी के एक्चुअल कंसेप्ट्स कल से स्टार्ट होंगे। कैसे प्रेशर बेल्ट बना, प्रेशर बेल्ट समझ गए तो विंड समझ गए, विंड समझ गए तो सीजन समझ गए, विंड समझ गए तो क्लाइमेटिक रीजन समझ जाएंगे। तो सब कुछ क्लियर कल हो जाएगा। तो 9:30 AM Unacademy पर आइए, live class है, वहाँ पे मिलेंगे। एंड अब क्या करेंगे, जल्दी से रिवाइज करेंगे। तो आज हमने देखा कुछ ग्लेशियल डिपोजिशनल landforms देखे, कुछ ग्लेशियल डिपोजिशनल landforms देखे। उसमें से हमने देखा था एस्कर्स। एस्कर्स क्या है? ये सांप जैसे डिपॉजिट्स हैं। सांप के जैसे कैसे बनते हैं? जब ग्लेशियर चलती है तो अंदर में ऐसे स्ट्रीम चलती है और ये स्ट्रीम कुछ इस प्रकार से डिपॉजिट करते हैं। नेक्स्ट है ड्रमलिन्स। क्या होता है ये? अच्छा खासा आपको मैंने एक वीडियो दिखा दिया ड्रमलिन पे। ड्रमलिन हमने वीडियो के थ्रू देखा और देखा कैसे यहाँ पे देखिए सेडिमेंट बन रहा है, डिपॉजिट होता जा रहा है और इस प्रकार से डिपॉजिट होते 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 ढेर सारे ड्रमलिन दिखे, यहाँ भी और यहाँ भी। तो इसको क्या कहते हैं? बास्केट ऑफ एग टोपोग्राफी, उल्टा चम्मच, है ना। आउटवॉश प्लेन देखा, केम्स देखा, कैटल लेक्स देखा। फिर हमने देखा एरिड इरोजन पे कैसे कैसे हवा चलती है। तो हवा चलती है तो क्या होता है? डिफ्लेशन हॉलो, डिफ्लेशन होता है एक तरीका। डिफ्लेशन यानी जो लूज सेडिमेंट्स है वो हवा में उड़ जाएं। दूसरा क्या हो सकता है? एब्रेजन। एब्रेजन क्या होता है? सैंड पेपर की तरह पत्थर को घिस दें। देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, एब्रेजन हो रहा है। और तीसरा होता है एट्रिशन, जो बड़े बड़े सेडिमेंट्स हैं टकरा के छोटे छोटे हो जाएं तो उनको कहते हैं एट्रिशन। दोस्तों आज आप लाइक करना भूल गए, लाइक करते हुए जाइएगा <laughs> वरना ठीक है। नंबर 3 है एट्रिशन। ठीक है, मुझे बताना पड़ता है यार, आप ऐसे करते हो। <laughs> ठीक है, एट्रिशन क्या है? बड़े बड़े पत्थर आपस में टकराएं और वो छोटे छोटे हो जाएं। <clears throat> Next is desert pavement. Desert pavement क्या हुआ? छोटे छोटे मिट्टी के कण उड़ के चले गए, ये बड़े बड़े पत्थर के कण छूट गए, that is desert pavement. Ventifact क्या है? सैंड पेपर की तरह पत्थर को घिस दिया। फिर डेजर्ट वार्निश, ये देखा था हमने। भीमबेटका आपके लिए होमवर्क है, गूगल कीजिए, भीमबेटका देखिए। पेट्रोग्लिफ क्या क्या है, ये सारी चीजें आपको देखनी है, ठीक है। फिर आप देखेंगे तो ट्रांसपोर्टेशन बाय विंड, सस्पेंशन क्या हुआ, हवा में फ्लोट कर रहा हो। दूसरा क्या है, saltation, hop and bounce, hop and bounce, that is saltation. तीसरा क्या है, क्रीपिंग, चलते जा रहा है, चलते जा रहा है, ऐसे ऐसे घुड़क घुड़क के जमीन पे चल रहा है, गोल गोल घूमते घूमते लौटता हुआ, दैट इज क्रीपिंग, हवा धक्का दे दे, क्रीपिंग। मशरूम रॉक देखा था, ऐसा शेप कैसा होता है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे सैंड सप्लाई भी ठीक ठाक है और हवा की वेलोसिटी भी ठीक ठाक है, तो क्या होगा, एब्रेजन अच्छा खासा हो जाएगा, बाकी जगह पे उतना एब्रेजन नहीं हो पाता। फिर हमने देखा था जोइगन और याडांग। जोइगन और याडांग में क्या देखा था, याडांग जोइगन दोनों के दोनों क्या है, रिज एंड फरो लैंडस्केप है, दोनों में हार्ड एंड सॉफ्ट रॉक देखने मिलते हैं। अंतर कहाँ होता है, जो फरो की डेप्थ है, जो फरो की डेप्थ है वो याडांग में गहरी होती है और यहाँ पे उतनी गहरी नहीं होती। फॉर्मूला भी देखा था, याडांग में ये वर्टिकल लाइन तो वर्टिकल है, हॉरिजॉन्टल और सॉफ्ट रॉक। जोइगन में हॉरिजॉन्टल लाइन तो ये भी क्या है, अरेंजमेंट हॉरिजॉन्टल है, hard rock soft rock. Mesa and butte क्या था, capping of hard rock over a soft rock, और इस प्रकार से बड़ा शेप हो तो मेसा, छोटा हो तो ब्यूट। फिर हमने इंसलबर्ग देखा था। इंसलबर्ग क्या है, रेसिडुअल हिल, छूटा हुआ पहाड़ का टीला। क्यों छूट गया? क्योंकि हवा चली, बाकी चीज़ों को नदी पानी हवा सब काट के चली गई, लेकिन जो ग्रेनाइट और नीस के बने हुए हार्ड वाले पत्थर थे उनका क्या हुआ, वो छूट गए। तो इसी को कहते हैं इंसलबर्ग। इसी को अलग अलग ज्योग्राफर ने अलग अलग नाम से बुलाया है। कोई मोनाडनॉक कह गया तो कोई कैसल कॉपीज कह गया, लेकिन भावना वही थी, कहना वही चाहता था, ठीक है। उसके बाद देखिए तो क्या है, डिफ्लेशन हॉलो। डिफ्लेशन हॉलो क्या है? डिफ्लेशन हॉलो <clears throat> ये जो गड्ढा है, जब क्योंकि हवा क्या हो रही है, सस्पेंशन की तरह उड़ रही है, जब उड़ रही है तो जो फाइन सेडिमेंट्स थे वो धीरे धीरे उड़ते जा रहे हैं, ऐसे नीचे होता जा रहा है, नीचे होता जा रहा है <coughs> तो इसको क्या कहते हैं, डिफ्लेशन हॉलो कहते हैं। और ये जो पानी का जो पॉन्ड जैसा जो छूट जाएगा बीच में, अगर ग्राउंड वाटर लेवल अचीव हो जाए तो इस डिफ्लेशन हॉलो को क्या कह देंगे हम, क्या हो गया ये, तो ये है ओएसिस, ओएसिस। आयर्स रॉक क्या है? एक इंसलबर्ग है। फिर सैंड ड्यून्स देखा था हमने, सैंड ड्यून्स के हमने अलग अलग प्रकार देखे, तो एनसीईआरटी का डायग्राम देखा। सबसे पहले देखा बारछान। बारछान क्या हुआ, यहाँ पे हवा की विरुद्ध डायरेक्शन में है इसके सिंग। अब अगर यहाँ पे हॉर्न्स पे पेड़ पौधे लग जाएं इस प्रकार से, तो अब हवा जब आएगी तो इसके सैंड ड्यून को ऐसे उल्टा करके रख देगी, तो अब शेप कैसा हो जाएगा ऐसा, तो इसको कह देंगे पैराबोलिक डेजर्ट। सैफ क्या होता है, तलवार के शेप में अगर डेजर्ट हो। फिर अगर हम देखें तो लंबाई में डेजर्ट हो तो इसको क्या कहते हैं, लॉन्गिट्यूडनल डेजर्ट। अगर हवा के सामने परपेंडिकुलरली अलाइन डायरेक्शन हो जाए तो उसको कहते हैं ट्रांसवर्स डेजर्ट। फाइनली हमने देखा लोएस। लोएस क्या है, फाइन सेडिमेंट्स हैं, हवा लेके जा रही है, जाके कहीं पर गिरा रही है, तो लोएस का ही अलग अलग नाम है। एडोबी भी इसी को कहते हैं, लिमोन भी इसी को कहते हैं, और यह है क्या, बिल्कुल फाइन सेडिमेंट्स का बना हुआ। ठीक है, तो कल से करेंगे कार्स्ट, सुबह करेंगे क्लाइमेटोलॉजी, शाम को करेंगे कार्स्ट लैंडफॉर्म और कोस्टल लैंडफॉर्म। तो ठीक है दोस्तों, कल मिलते हैं। कोई भी इश्यू हो तो बताइएगा मुझे। यहाँ तक I hope कोई डाउट नहीं है, डाउट है तो पूछ सकते हैं, अगर डाउट नहीं है तो फिर रैप अप करेंगे। कल सुबह साढ़े नौ बजे क्लाइमेटोलॉजी, तो रैप अप किया जाए। <clears throat> तो कल क्लाइमेटोलॉजी है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा, कल हम करेंगे। तो हम ट्राई मेरिडियोनल सर्कुलेशन करेंगे, कैसे Hadley cell, Ferrel cell, polar cell है, क्यों सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट है, क्यों सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट है, तो वो सब हम कल समझने वाले हैं, कल सुबह साढ़े नौ बजे। और उसके बाद एक बार प्रेशर बेल्ट समझ गए तो हवा की डायरेक्शन क्यों है, ट्रेड विंड्स क्यों है, तो ये सब कल हम समझ लेंगे। और उसके बाद हम एडवांस कंसेप्ट्स में जाएंगे, जेट स्ट्रीम, जेट स्ट्रीम समझ गए तो मानसून समझ जाएंगे, ये सब समझ गए तो ट्रॉपिकल टेम्परेट साइक्लोन तो समझ ही जाएंगे। तो ठीक है दोस्तों, कल मिलते हैं nine thirty, and thank you so much for connecting. कोई भी डाउट हो तो ज़रूर मिलिए, ज़रूर जुड़िए, मेरा नंबर है आपके पास, कॉल कर सकते हैं। कोई भी इशू हो, unacademy सब्सक्राइब करना हो तो K C one zero code use कीजिएगा एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much guys, thank you so much. मिलिए एंड कोई भी इशू हो तो कॉल कीजिएगा। आप लोगों को तो मैं नाम से अब अच्छे से जानता ही हूँ। तो thank you so much for joining and take good care of your health and have a great sleep. Good night guys, good night.